शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें क्योंके थोड़ी देर में तू अपनी टूटी हुई हड्यों को लेकर हॉस्पिटल के बिस्तर में पड़ा होगा इसलिए बचे निगाल चंदा च्रण चैय है कि मेरा क्या है कि मैं चे क्याच पैरों से कि टुवल यह उठता है कि तुम्हारे कि कि कहनी का है ऐसा फूल रहिंवा अपनी चे क्या व्ला करल चैंक झाल झाल तुछ झाल कि इत्वें पित्त कि इत्त थेखिए वहााााााााााााााा मुट या पुछ व झाרी यह प्स द ऊ मुट झारी की吧 मुट पुल कर एंज हू त। गया तर ऐली युक सा अ युक सा के घड़एlem । झाल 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 आज सुवा सारे अग्वज़ तरे इंग्लिश का पिरेद है अच्छा नहीं करना है चलिए तैर हो जा तब तक मैं तेरे लिए नाश्टा बना लेती याज मैं संसे पनी में ये इटे मोलतो ले अच्छाम रहे आजू अश्चाल सुवाल ये ये। पहती मतले जिसे पहती मतले गॉनिए डाजी ललीटा ललीटा जल दी नास्ता कर में तो देर हो जाएगी अरे तू नास्ता क्यों नहीं कर रही है मुझे भूख नहीं है खालो बिती देखो आज मैंने तेरी पसंद का नास्ता बनाया है ताजर का हलबाद गोभी का पराथा खाऊ ना ओफो तेरे बच्पना तब जाएगा अब खाऊ तुम्हारे हाथ से नाश्ता ना करो तो निवाला गले से उतरता ही नहीं जल देखाऊ ममी पानी ओफो क्या लड़की है शादी कुमर होने आगे अगर मा की गोद से बाहर नहीं निकली और निकलूंगी भी नहीं इसी गोद में बड़ी हूँ और इसी गोद में बुडिया हो जाऊँगी अगर गोद से नहीं निकलूंगी अच्छा बाबा कॉलेज को देर हो रही है बस कर बस्तित अज पहली बार मुझे एसास हुआ यह गदा इतना खुबसूनत जानवर होता है यह गदे लोग खामगा गदे को गदा कहते है और मैं उस कलाकार को भी दाद देना चाहूंगा जिसने मेरे चेले को इतने घौर से स्टड़ी किया और मेरी इतनी अच्छी थजिए बनाई अब काम की बात करें मैं आपका नया प्रोफेसर हूं आपको अंग्रेजी पढ़ाने आया हूं अब मैं अपने हर एक विद्यार्थ जानना चाहता हूं कि मुझे में कमजोरी है मुझे अपने हर एक स्टुड़न कर नाम वहात आसानी सीहाद हो जाता है आप अब अब दाइए शीला शर्मा अब दावा शीला शर्मा आपके तर नामें भी शर्मा है पिर भी शर्मा नहीं नहीं इतने खुबसूरत चेरे पर आपका नाम अपना सुना लेकिन किसी और के मुझे से बोल कर पैट जाओ आपका नाम वहाँ फैंटास्टिक जो शक्स चौक से अच्छी तस्वीर बना सकता है पहनों की आवाज निकाल सकता है मेरा ख्याल है कि मैं उस आहटे से मुलागात कर ही लूँ अरे आप वहां तरशीव रखते हैं इतनी दूर करीव आए ना आए ना जीव मैं आप तुम मैं यह रभी अरे भी फिच्छोंगे मैंने का ना यह कमजोरी है नाम यार रखने की माणरे तो आपको अपना नाम बदाए है नी अरे बता किना मैं यार्ट किया तो क्या किया मज़ाद तो तब है कि तुमने नाम नहीं लिया और हमने कहें दिया अरे यह श्र बन गया है यहां नहीं वागए यह तस्वीर बाद अची बनाई है दुमने एक काम करते हैं मैं तुम्हे बड़ा सखेंद दे देता हूं तुम यही तस्वीर उसपर बना रहा लागा मैं नुमाश में भीज दूँगा अपने तैलिंग यहां क्यों बेस करते हो कि अधाओगे से या फिर में पोरा बोर्ड खाड़कर नुमाश में भीज दूँगा अब तुम्हें इस क्लास के सबसे बेतरी स्टूट होने के नाते एक हार पेश करना चाहता हूं जब भी इन फूलों की खुश्बू कैसी है कोई खुश्बू नहीं है यह कागजी फूल है बिलकुल सही याद रखना बेटे जिन्दकी में अगर बड़ा आदमी बनना है तो असली फूल बनना कागजी फूल नहीं चोना सुंगा जा सकता है और नहीं भागवान के चरोनो अग्वान के तोट अग्वान के चुश्मदीद कवाव यह नोटों के तराजू में तोलकर अपना इमान बेचने वाला चश्मदीद कवाव यह कहता है इसने 14 फरवरी की रात को स्थी मादेवी को चंपक लाल का खून करते वे अपनी आखों से देखा यह काफी दूरी पे कर सकंदीद कर दिद्धार्वी को कर दोट दिया है इजند के मुंसेपार्टिद वालों के मिर्वानी से बिदी और बती है, एक अइसका मतलब यह जूट बोलता है случай मेरे मेह पाहिषा किया जाए और लुटा इस पर मुकदमा चलाए जाए तरस लिए रानत पास क्या बई क्या केश लड़ा है आपने चलो बची जाकर खेलो इस बिना चत और बिना दिवार की अदालत को खिला के रख दिया आपने जैज साब तो पहले से नहीं थे परिंदे उड़ गए लाउंडों को माई ने भगा दिया इसी बात पर एक गर्मा गरम चायागा कप हो जाए नहीं वह मेरे पास पैसे नहीं है वह तो लग रहा है जब एक बिगडा हुआ वकील जूट मूट के जज के सामने जूट मूट की अडालत में जूट मूट का मूट मा लड़ रहा हूं उसके पास पैसे कासे आएंगे और उसके पास तो जूट मूट के पैसे भी नहीं होंगे मैं आपका केस एक जज की तरफ बले ध्यान से सुन रहा था आप वकालत कर सकते हो कर सकते हैं आपके अंदर मुझे दम नजर आ रहा हूं इसलिए तो फिरी की चाय पिला रहा हूं तो दिन से चाय पिने को मन कर रहा है मगर जेब उसकी इजाज़त ही नहीं दे रही थी तो दिन से वैसे काम क्या करते हो आप हालत दे के समझ में नहीं आता हूं मैं क्या काम करता हूं हालत देतर लाग रहा है कि फटकड़ों और बदन धाकने के लिए किसी मरे हुओ वकेल की ड्रेस पैन के गूम रहा हूं इसलिए तो फुछ रहा हूं कि काम क्या करते हो मैं हिंदोस्तान के पड़े लिखे लोगों की चलती प्रती तस्वीर हूं इस दुनिया में विश्वस सिफारिश दौलत थीन बैने हैं और जिस किसी को यह तीन बैने नहीं मिलती तो इसके हालत एक सी हो जाती जिसी मेरी होगी मुझे भी आज तक एक केस नहीं मिला में लोगों की पीछे भागा उनके हाँ जोड़े मुफ्त केस लड़ने की लालज दी अगर कोई केस लेकर मेरे दरवाजी पर नहीं है अगर मैंने लोगों को तवाइफों की तरह अगर मैंने लोगों को तवाइफों की तरह आपके सामने नहीं पहुंचा दिया तो मेरा नम चुनी लाल चाय वाला नहीं अगर चैनस मिले न तो अमरिका को रूस के हाथों बेच कर चीन भाग जाए अब आप जरा मेरा चमतकार देखिए अगर मैं आपको नहीं बेच दारू नहीं तो मैं अपने दो बाप की उलाद में दो बाप की मेरी माने दो शादियां की तुम किसकी उलादो पहले की दूसर अब दो बापता की रहने दीजिए अब देखिए मैंने आपको नहीं बेचा तो मेरा चुन्नी लाल नहीं तुमुझे क्या बेचेगा मुझे को मुझे नहीं खरीदने वाला अरे कैसे नहीं खरीदेंगे वकील साब ये पबलिक सिटी का जमाना है अगर तबाह कर पबलिक स सुने के भाव दिख जाती है और कंकर हीरे के भाव तो समझ लो आज से आप इस तेश की सबसे बड़े और मशूर वकीर बन गए और मैं आपका असिस्टेंट चुन्नी लाल अगर बड़ी बड़ी आँखी लगी है इन आखों में रौशी में है क्या लड़की यह तुम्हारी बड़ी बड़ी पड़न जैसी आखों के उपर तुमने इतना बड़ा सहर लगा रखा उसमें अकन नाम की कोई चीज है कि नहीं जो तुम्हें यह समझा सके कि मेरी साइक मर्द नहीं औरत है लेडी है लेडी एक मर्द होकर लड़कियों की बीच घुस्ते हुए शर्मानी जाहिए तुमें यह नहीं बलके मेरी इस बिचारी लेडी साइकल को इन बेवकूफ लड़कियों के स्टैंड के ओपर खड़े रहते हुए शरम आ रही है कुछ समझी आप आपने स्टैल में मेरा दिमाग ठीक किया और आफ मैं अपने स्टैल से तुम्हारा दिमाग ठीक करूगा तुम क्या कर लोगे मेरा बताओं क्या करूंगा अरे तुम क्या बताओंगे बुस्दिर तुम मेरा कुछ नहीं कर सकते प्रेंस रेड क्राउस के लिए चंदा दीजिए यह पैसा गरीब बिमार यतीम स्रून की हेल्प के लिए है प्लीज और उसके बाद मैं अपने गरीब भायों की दिल खोल कर मदद कीजिए थैंक यू गर्स बहुत पुन्य का काम है गरीबों के नाम पर पैसा जमा करके खुद प्रेंगी काम है थैंक्यू लालिता रेड क्राउस के लिए यह चंदा नहीं है इन लोगों का अपना खुद का बनाएवा धंदा है और आप जैसे शरीफ घराने की लड़कियों को चाहिए कैसे बदमाश लड़कों को सपोर्ट करें अच्छी तरह जानती हूं कि शरीफ और बदमाशों को कोई हक नहीं है कि वो शरीफ लड़कों का नाम बदमाब करें और उनकी सोशल वक में रुकावट पैदा करें थैंक्यू लालिता थैंक्स लाली चंदा प्लीज चाबाश काफी बेवकूब लोग रहते हैं शेहर में यतीमों गरीबों का नाम लो और रंचंदा दे देते हैं छोड़ो मेरा हाथ यह क्या बत्तमीजी है यह बत्तमीजी नहीं है बलकि तुम्हारी आखों को तमीज सिखाने के लिए आलाया हूं यह देखो तुम्हारे शरीफ परिष्टे अच्छा है यह पैसे ले जा और सप्लायर को बोल के चरह साभी भेज़ दे निशान करीबों के नाम पर लोगम को धोगा देते हो रभी सच कहता था तू बदमाश हो कमीने हो चार्सों बीत हो तो तूने हमारे चंदे के धंदे की पोल खोल दी कोई बात नहीं बिटे हम तो तेरे से ही चंदा वसूल करेंगे क्योंके थोड़ी देर में तू अपनी तूटी हुई हड्डियों को लेके हॉस्पिटल के बिस्तर में पड़ा होगा इसलिए बचे निगाल चंदा चंदा चाहे चैँए की की तक मेरा क्यारी किযहाँ मेरा ह wreck tast हाथों से देता हूं और क्यार पैर वे सेट आप सव यह उटता है कि तुमहारे सगे भायशाब को पेले चैय क्या proceeds लगता इसे चेक और क्याश हीखथा यह दुआ आयो कर दो! कर दो, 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 क हुआ हुआ फुआ हुआ हुए अ मय ऐख उआ हुआ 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 हाग गप कर दो जड haz हुआ हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि तरह पूल यह चले आरहे थे पूल तोड़ गया तंडर हाथ में रहे गया अच्छा बस भी करो कितना अस रही हो अच्छा बूलो किसली बुलाया था फूल देने के लिए खर चोड़ो क्यों जखमों पर नमक चड़क रही हो आरे खंबक यह भी कोई फूटबॉल खेलने की जगा है चलो मेरे लिए यही फूल से बढ़कर है एक बात पूछो हाँ पूछो वहां जाकर बैठे बैठेना उस देन मैंने साइकल स्टैंड पर तुम्हार साथ बदतमीजिक की थी और तुम्हें धपड बिमारा था फिर भी प्रिंसिपल से तुम्हें शिकायत क्यों नहीं की मैंने भी तुम्हारे साथ बतमीजिकी थी तुम्हें भी दूश शिकायत नहीं की अब एक बात और पूछो और पूछो और दर्शन बात यह कौन चाहाँ पर के सब्सक्राइब करने के लिए यह जेगा बुचो और पानी भाण जाने के लिए इसका नहीं फैसे अभिए बने दी तो यह अगे बोलना याजिकी बना आ आगे आ तो आगे तो पूछो आगे तो आगे योजिकी तुम हो, पिकर मैं हूँ, बढ़के मैं चाता हूं के दोनों से. एए, चलो तो यहां से. तुम? वहां से उड़ाया तो यहां के बढ़के? चलो पनी मानना यहां पर. तुम मुझे पुछने नहीं देगा. यह? यह. तो नाची, कहां जी? कोई आता है, कोई जाता है. आने जाने वालों के दिए हम दाता है. चलो चलो चले दूर करी. चलो चलो चले दूर करी. प्यार के लिए जगा ठीक नहीं. प्यार के लिए जगा ठीक नहीं. चलो चलो चले दूर कहें प्यार के लिए ये जगा ठीक नहीं किसी परबत पे जालते दे रहा किसी जंगल में घरले बते रहा चलो चलो चले दूर कहें प्यार के लिए ये जगा ठीक नहीं सब्सक्राइक ला इनरता के लिए यह शरु में घरलते रहा चलो चल्ड़ किन्मा आ els आकदंद्वा यह रिक अधि YA sollक्तहरा अध्या लिए तरीकिन्द कि秒 है तीर मेरे जान ए बाबु माचिस है कब कोई आजाए क्या है यकी प्यार के लिए ये जगाटी कि मैं चलो चलो चले दूर कही प्यार के लिए ये जगाटी कि मैं कि आए ये जोषके तर्ले है करहाया करशितमे Carnha मैंने तो प्यार तो अब अंग्राईया कुईया रहा है कुईया रहा है फुल जाए रुत्वाईया एई मिश्टर टाइम क्या हुआ इस कम बाक्त तो आना था यहीं चार के लिए ये जगा ठीक नहीं चलो चलो चले दूर कहीं चार के लिए ये जगा ठीक नहीं चलो चले दूर कहीं चार के लिए ये जगा ठीक नहीं चलो चल दूर कही, प्यार के लिए जगा ठीक नहीं मुमी, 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 इसका क्या मतलब है क्या मुमी, तुब कुछ भी यार नहीं रहता, आज से 18 साल पहले आजी की दिन तुम मा बनी थी आज तुम्हारा जन्म दिन है, तो बाते के बज़ाए मदर लिख कर घर भर दिया ताहिर बात है, अगर मदर ना होती, तो डॉटर कहा साती, इसलिए पहले मम्मी इस दे फिर बरते और इसलिए मैंने अपनी देवी जेसी मा के चड़नों में चड़ाने के लिए चारों तरत ये फूल सजा रखे हैं अरे, जवान बेटियां पहने हैं चुआ करती हैं मां कि सिनर से लगा करती है जर्म दिन मुपा रखो, ये तुम्हारे लिए, इससे पहनो जरह देखो तो मेरे बेटी के इसलिए इसलिए तैंक्यू ममी और ये फूल आपके लिए है बेटी का जर्म दिन मुपा रखो अपने बेटी का अशिर्वात दीजी कि उसके हाथ में सुख के महंदी लगे खुशों के फूलों का सहरा पहन कर दिलहन पहन कर अपने संसार बसाए और मेरा आखरे करते भी पूरा हो जाए मामी, कैसी लग रही हूँ मैं? बिल्कुल राजकुमार की तरह चांद्री राट के किर्णों से जादा सुन्दर खुलों की मुस्कुराइट से जादा खुबसूरत लग रही है मेरे बेटी खलत सुरज को चिराग बनाकर अस सारी दुन्या में घुमो फिर भी मेरी ममी यैसी खुबसूरत देवी इस अंसार में नहीं मिलेगी बस तू आते जाते घुमा फिरा कर बात मुझे पर ही लिया कर क्यों ना लाओ मेरे पास तुम्हारे सिवस दुन्या में रखा ही क्या है अभी तुम्हारी समझ में नहीं आएगा जब तुम मेरी उम्रप को पहुंचोगी ना तब समझ में आएगा चल बदनाश कहीं की ममी एक मेरे मेरे साथ चलो तो आज मेरी तरफ से तुम्हारे लिए तौफा खेलो ममी एक बाद फिर वही गीत सुनाओ ना नहीं बेटी आज नहीं फिर कभी देखो ममी इंकार नहीं आज के दिन इंकार को सुविकार नहीं किया जाएगा बल्खी मा की तरफ से पिटी को वही गीत तोफे मेरे पेश किया जाएगा पत जरसार वसंत बहार एक परस के मौसम्चार मौसम्चार पाचवा मौसम्चार पाइंकजार पाचवा मौसम्चार आज क्रमी पाचवा मौसम्चार आज करेंगा मौसममचार कजल टुपी पल को मा लगाए लिये क्या करूं उंगली से काजल लगाने जाता हूं जैसे आख बंदो जाती है तेए रो हम आपका सिखात है कि आख मा काजल कईसे डाला जाता है। तो झाला है ज्यादा नस्रीफ ओगे तो क्या करें तू अंदर कहा खुशी आ रही है अरे क्या करती है कहा लगाना ची कहा लगा दिया यार तो हम का करें मालिक आप भी तो सीरे खरे रहो ना चुछी मुई की तरह हिलते सुकड़ते रहते उलो अपास मत करका जा लगा तो फिर दीदे का धकन खोलो ये दीदा को टिफिन बॉक्स नहीं के धकन खोलो करें पनारे भी परकारें कर दाना यह त्यां सुंदर बना रहे हैं के आपको सुंदर बना रहे हैं मालिक भी जबबंडर का झैड़ तने मुद देख दिया मुदो कर दिया है कि ये काला थ्मी कुन है है आप ही नावनमाल मैन्य टे रसे आपटा है कि और लगातें नोगाइं हिलने अप्रणिये वर्णी के खाल समय है मुह पे काला तीका लगा रहा था तीका लगा यह तो फ़र्स नजर लगा रहा हुआ जाएंगी मतलब की वाज़ प्धिया चमाग के की बचलग टू है स्वाप नोगो जण बचली रहते हैं लाल और पन्ना लाल दोनों हीरी का धंडा करते जहरी है तोनों में किसी नाजुक सी बात पर इक जबरदस गलत नाइमी हो गई है दोनों अलग होना चाहते अजालत का धर्माजा खड़ाना चाहते यह केस आपको लड़ना है यह मतकर मुझे दिख रहा है केस तो है दमदार अच्छा राम को टोरी इसी बार पर मेरी आंखों में काजल कुषड़ दे मुझे भी लगाजे तो यह इसको गिलाज गरम बारी पिला तर्मीने करम अब खोल के रखो हां खोला ना मारे और कितना खोलू कबार ठोड़ी यह अधार पर में आखोले वाकील बहुत है अंधा कोल भी नहीं है यह वर्ल्ड रेकॉंड होगा राम कोटोरी काई रहे तेरे ले घर्मा पानी लाने गई है जुट बलता है तले यह तड़ी वली कौन है तो यह तो यह तो यह तो यह तो पूछते हो कौन है राम खोर जुट यह तो वाइन यह तो यह तो यह तो यह तो की वकालत मैं अकेले करना चाहता हूं अगर आपके इजाज़त हो तो मैं अपनी कारवाई शुरू करूँ इजाज़त तो है लेकिन किसे एक की तरफ डारी मत करना नहीं नहीं मैं दोनों की तरह दारी करूंगा और दोनों को तुरुर्वा ठहराऊंगा पनला जी क्या यह सही है कि आप जोहरी है और यह भी सच है कि आप हीरालाल के छोटे भाई हैं हम दोनों जुडवा भाई हैं तो पनला जी आप शादी शुदा हैं जी नहीं मैं कवा रहा हूं आपने शादी क्यों ने की पिदा जी ने कहा था पहले बड़े की हो जाए उसके बाद तुम्हारी हो बड़े के आप तो कर रहे थे कि आप दोनों जुडवा पैदा हुआ तो पिर जोटा बड़ा कांसे आ गया है और वकील साब आप समझते क्यों नहीं यह यह दस मिनिट पह मेगाली ते इसमेघ मों पहिता अगर तुम्हारी मा को गाली नहीं तो आपने बाबो मैं इसके साथ एक मेल भी देने चाहता है तू मेरे साथ क्या नहीं रहेगा मैं खुद तेरे मूपर ठूकना नहीं चाहता है यह अधालत है को जो यह दो तरह को तुम इन में दोलों का वकील हो अब मैं इंडर करहा हो तुम्हे तरह कर दोला के लिए परावर नहिंगा परावर नहीं सरा घाली शटा फटाउ अजू ने अपने सारा हिसाब किताब सारा कारवार इसके भरों से छोड़ा वाथ इस में अगश्वास करता था लेकर उस दिन उस दिन मैंने एक ऐसा घनाबना मंदर देखा वकील चाहब कि मैं परदाश नहीं कर सका ऐसा क्या मंदर देखा आपने मुझसे मत पूछिए इसी कमीने से पूछिए है हाँ तो कमीने साब मेरा मतलब पनला जी इन्होंने क्या भेहनक मंदर देखा मुझसे मत पूछिए इसी जब पूछिए ये कहता है तुम से पूछो तुम कहते हो इस से पूछो इनसे उनसे होता रहेगा तो मुकद्दमा आगे कैसे बढ़ेगा मैं आगे बढ़ाओंगा ये रहनर ये शरीफ और नेक हिरालाल जब उस दिन अपने घराया तो क्या देखता है कि ये जलील और कमीना पनालाल ये विश्रास घादक पनालाल अपनी भावी की गोद में लेटा हुआ है भावी उसको जुकी हुई है और उसको किस कर रही इतने शरम की बाते इसलिया ऐसे झेली इंसान को को प्र देना चाहिए इसको जी करदेना लेकिन-खुलाज कर देना की सब्स्क्राणान और उसको बढ़िए को मा के हाट डालने के बराबर है लेकिन हीरालाल जी का कहना है कि पनालाल अपने पापों पर्दा डाल रहा है उसने ये घिनोना पाप करते वे पनालाल को अपनी आँखों से देखा है किसी को कहते वे नहीं सुना लेकिन मेरा ये कहना है कि हीरालाल जी ने जो कुछ अपनी आँखों से देखा वो गलत देखा और वो मैं अदालत में थाबित कर सकता हूँ हीरालाल जी जरा अपना चश्म मतारना तो हीरालाल मेरी एक तरफ इंस्पेक्टर साब खड़े हैं दूसरे तरफ हवलदार खड़े हैं अब जरा गोर से देखे बताओ कि इंस्पेक्टर किदर है और हवलदार किदर है इस तरफ इंस्पेक्टर साहेब है और उससर अब आराला तो मोल्टा बूल कोट हैthose से अधोर बताओ नहीं हैसार जाओ ओन्हें नी इसर ऐसल्दास नी है अधे उस्तार ओन प्रेट Defense आप और उस तरफ हड़ा ओ आ हर जै तो इसका क्या मतलब हुआ गुरू कि आपको बगए चश्मे के नजर नहीं आता है और उस दिन भी जब आप अपने घर आये थे तो आपकी आँकों पे चश्मा नहीं था बलके आपने चश्मा बनवाले के लिए फूल चंद कांटे वाले की दुकान पर दिया था और यह रही उस आप्टेशन की रसीब और चाफ नजर नहीं आता है और जब मैंने आवास दी तो मेरी बीवी जो इसके मुझा पर जुकी हुई थी घबड़ा कर खड़ी होगे लेकिन यह जमीन पर लेता रहा पे शर्म इसका जवाबी है मेरे पास क्या है क्या है काजल यह आप जिस मह अजकल काजल बनाने का धंदा शुरू किया है आँकों की रोशनी तेज करने वाला काजल अरे रोशनी क्या खाक तेज करता है जो आदमी अपनी आँकों में लगाता वो मश्ली की तरह फटबड़ाने लग जाता है उसी जोकुमल से तुमारे भाई ने भी एकाजल खरीज घर आगे उस काजल को जो बापनी आँकों में लगा तो आँकों में तकलीफ होने लगी जबी पर लेटके चीलाने लगा कराने लगा इतने में तुम्हारी बीवी आई अपने देवर की हाला देगी तो उसे परणाश नहीं हुआ ममता कि मारी जमीन में बैठी अपने बेट अब अदालत तुम दोनों से आखरी बार पूछती है क्या तुम दोनों अलग-अलग होना चाहते हो ने ने यह सब नहीं मैं गुनेगार हूँ मैं पापी हूँ मैं अपने लग्षब जैसे भाई पर शक किया अपनी सीता जैसी प्वित्र पतनी को गाली दी मुझे कुछ उ मैं जाओ मैरी भावी है अनल पिरा अनल हिदा अनल हिदा मेरे भाई जोन भाई तो जबाप करें मेरे भाई करें अचाहिए करें करें लालीत यह क्या हुआ है प्यान कोई बात नहीं लेकिन आप यहां क्या कर रहे हैं वह आप पढ़ रहा था अब कराम की बाद पर उतरा हैं तुम्हारी सुरीली गुन-गुनाथ सुनकर मुझे असा लग रहा है कि मेरी एक बड़ी समस्या हल हो गई क्या से पालेज में फंक्शन है ना उसके लिए एक फीमेल सिंगर की जरूरत थी कोई लड़की मेली नहीं रही थी सारा कॉलेज छान ना आप मिल गई मतलब कॉन से तुम अरे सर क्या गजब करते हैं आइसरी गलती भूल कर भी मत कीजिएगा वरना हमारे कॉलेज का हॉल सभे अंडे और टामाटरों की मार्केट बनके राजाएगा यह सिंगर तो है बात्रूम से अच्या तुमहें के से माकीत सकता जाते हैं अपकेट और Мट मेरे घमीट आंटा उन और्मेरा कहता है कि यह क आपकापानेवालों में से नहीं वालकर अपनी आवाज से सारी आउडियांस को खना और ऑल आम लोग पिछे है ना, गाओ, हाँ, मैं जरूर गाओंगी, हैना सर, पत जर सावे, बसंत बहार, एक बरस के मोसं चार, मोसं चार, मोसं चार, पाचवा मोसं चार, आइक दार, पत जर सावे, बसंत बहार, एक बरस के मोसं चार, मोसं चार, मोसं चार, पाचवा मोसं चार, आइक दार, पाचवा मोसं चार, आइक दार, पत जर सावे, बसंत बहार, हैन चार, आइक दार, आइक, बाचवा मोसं चार, आइक दार, आईक ऑंσιा हैना, बसंत बहार, आइक का से आइक दार, आइक देना är तंवा मोसं चार, natuurlijk हुआ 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 है लेकिन प्यार का मौसम आए सारे दीवन में एक बार एक बार बत जहर सार बतंत बहार बत जहर सार बतंत बहार एक परच के मौसम चार मौसम चार पाच्वा मौसम प्यार का इंतिदार का पाच्वा मौसम प्यार का इंतिदार का हुआ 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 है हुआ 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 रंगों का मेला ये जग सारा रंगों का मेला ये जग सारा रंग बदलती जीवन धारा चार का रंग है तबसे प्यारा रंग पिर नगने फार रहता पट जर सार बतंत पहार पति जरसार बसंत बहार एक परस की मौसंचार, मौसंचार, मौसंचार पाच्वा मौसंचार का इंतिजार का पाच्वा मौसंचार, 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 मौसंचार पति जरसार, मौसंचार, मौसंचार पति जरसार Thank you very much sir. अगर आप तही बस पर मेरी मदद ना करते तो मैं तो सच मुझ गई थी कामते मैं तो गाना ही भूल गई थी Sir, एक बात पूछू हाँ, हाँ, पूछो Sir, आप ये गाना कैसे जानते हैं? मेरी बीवी का बहुती पसंदीता गीत था इस जी आज तक याद है लेकिन ये गाना तुम्हें किसमें सिखा है? मेरी माने, Sir Good night sir Good night sir Good night ताजू भे तुम्हारी ये नए प्रफसर को ये गाना कैसे याद है? वो कह रहे थे कि बहुत पूराना और मशूर गाना है उनकी पत्मी को ये गाना बहुत पसंद था इसलिए उन्हें याद था खेर चलो ममी, खाना खाले बहुत भूख लगी है हाँ एक सुपरस के मौह सम्चार मौह सम्चार पाचवा मौह सम्चार इसलिए सम्चार साच्वा वो सम्चार इसलिए आपके जगा आईटी मैं बहुत शर्विंदा हूँ क्या के मने आपको देखा है नहीं कोई बात नहीं आइन्देदे देख चला करो जो इनसान आन्टी तुम्हारे लिए क्यों साडी पनोगे अरह नहीं अगया हुए तो आपने उसको भी कि आनगे साच्प! अब तक वो नहीं बने वो नहीं हुई अच्छा समझी अभी तक प्रेमी का है पत्नी नहीं बनी अरे वाँ अटी वाँ क्या बात है यहने कि आपका रिमाप तो बहुत शार्प है आप तो इशारों की दबान भी समझती है ज़रा चुनिये ना क्या है कि वह बहुत खोश हो ज तो आंटी वो तो आ गई यही तो है वो यही है वो यही है वेट मांटी अच्छा तो यही है वो नर्की इसके लिए औरेंज कलर के साड़ी चुनलो इसे बहुत पसंदाए कि अरे हाँ यही तो इसका मन पसंद रंग है लेकिन आपको कैसे मालू क्या है इसके सारी पसंद में बढ़ा सकती हूं इसे आलू की तीकिया बहुत अच्छले परसेंट कमाल है इसके अलावा इसे गाजर का हल्वा बहुत पसंद है देखिए अब तो मुझे जक्कर आने लगा है इसके बारे में आपको इतना किसे मालूँगा इसके बारे में नहीं इसके पिताजी का रहते हैं मामी पापा नहीं इसके मामा जी आजके धरम दाव बढ़े शरम की बात रही तुम महांत нужно भागाए अब भागताने तो क्या करता और गें अजाने अब भागता है नहीं तो क्या करता है विचार है डेर गयार था आप है कैसी बाते करते हैं भाइसाब सच्छा प्यार करने वाले मैईदान छोड़कर भागा नहीं करते हैं अच्छा भाइसाब अब आप पताईए लड़ी के आपको पसंद है अरे जब मिया बीबी राजी दे कि इसे कहना इसका विसाईए अड़ाए शादी के बात भी आप भी जा सकती है और मामाजी मुझे बहुत उचे पंडित ने कहा था कर द दिन पहले का मुरद मेरे बड़ा शुब है व्रदी उन्होंने तो इम्तिहान से पंद्रा दिन पहले का मुरद बताया था पंद्रा था क्ये भीस्था पंद्रा बिस्था ना बश्ष हम दोनों उल्लूओं के तरह बैठें और तुम दोनों अंडे की जर्दी अभी ठीक से पैदा भी नहीं हुए और अपनी शादी का मुरूज भी निकाल रहा हूँ कोई शादी बाती नहीं होगी पहले इमत्यान पास करो सब्सक्राश में तब शादी की बात करो वरना कैंसल है किनी अब थी कह रहे हैं मामा जी मैं रेच्फाश पास होने की शर्ट बहुत मुश्किल है कियि मैं भात कमजूर हूँ तो देखो, अगर एक्जाम का रिजल्ट कमजोर हुआ ना, तो शादिय का रिजल्ट भी कमजोर हो जाएगा अगर तुम अंग्रेजी में और अगर तुम हिंदी में पास नहीं हुए, तो ये शादिय डे स्मेश ये जोगे धंदात की अदालग का फैसला है गुरी इवनिंग लालिता, कैसी हो? जी आती किरपा है, अच्छी हो सर वो, हाँ क्या बात है? सर वो, वो अरे क्या पुबो किया जारी हो? साफ का हो ना? मुझे शर्म आती है सर, मेरी वो पक्की हो गई है वो? अशादि! ये सर Oh, I see अभी मैं कहो इतनी खुश की नददा रही हो चलो, लाँ काद अभी कहा कादवाज, सर? अभी तुम्हें प्रॉब्लम है प्रॉब्लम? कैसा प्रॉब्लम? इंग्लिश अगर मैं सेल हो गई प्र शादी, दिस्मिस मतलब पास होना तुम्हारी शादी की शर्थ है प्रॉब्लम है तर्वाजा खुला देखकर अगर मैं अंदर आ जाता तो एक प्रोफेसर में और एक लोफर में क्या फर्क रहे जाता तो आप देखें ना कि मेरे स्वर्की पताजी प्रेब को पूर की पिस्की है तरब टाय लेंगी या कॉफी नहीं कुछ नहीं सिर्व अपनी किताब नहीं और एक लास पाने लिया अच्छा मामी सर आए हैं तर एक लास पानी लाना तो कर दो मामी है लास है अब कर दो.. बटक लाना तो आप लाना कि में। कर दो, लुदका है. मैंने कभी खाब में भी नहीं सोचा था कि एक दिन मैं तुम्हें इस रूप में देखूँगा सॉरी प्रफसर सहाब उचिये लक्षमी, मेरी जिंदगी की आगरी सांस तक पास एक ही तमन्ना रहेगी कि हर सुगे, जब मैं अपनी आँखें खोलू, तो तुम्हारा ये खुबसरोत चेहरा देखू आपको कुछ पता है, आज क्या तारिक है? हाँ, बुरुवाद, पांच आउगस्ट और ये तारीक, हमारे लिए क्या एहमित रखती है? आहमियत? अर्थात महत्प, यानि के इंपोर्टन्स हाँ देखो, मैं बहुत भलकड करिजम का आदमी हूँ तिनों तारीक तो याद है, उसका शुकर मानो मैं तो कभी अपना नाम भी बूल जाता हूँ अच्छा भाई, तुम्हें बदा दो, क्या खास बात है आज की तारीक में हमारी शादी की सालगिरा है वाउ, रियली? तो आज कॉलेज जाना कैंसल हम ये सालगिरा ताज मेल होडल में मनाएंगे? नहीं, हम अपने सालगिरा घर पर ही मनाएंगे लक्ष्मी हलो, हाँ कुमार सहाब जी, अच्छी हूँ नहीं कुमार सहाब, आज तो मुश्किल है आज नहीं आ सकती एक मिनिट होल कीजी, मैं अभी आई सुनिये, आज एक चरथी प्रोग्राम है कुमार सहर के साथ दाने का मैं था भूल ही गए है जाने दिछे, मैं नहीं जाओगी अरे कैसे नहीं जाओगी अपना बादा तोड़ोगी बादा दिल से नाज़ूप चीज होती है किसी जखिया हुआ बादा और किसी को दिया हुआ दिल कभी नहीं तोड़ना आप कितने अच्छे हैं आप ठिकर मत केज़े, मैं जल्दे आजाओगी अच्छा, सुनो, सुनो आथे वक, अपने सिंगर पार्टनर कुमार को भी साथ ले आना पार्टी में जरूर लाओगी आएंगे किसे नहीं, उनको आ नहीं पड़ेगा मुबारक हो, प्रफेसर साथ शादी की सालगरा मुबारक हो बहुत-बहुत मुबारक हो आओ भई, आओ अरे भई, भी कैसे शादी की सालगरा है तूलहा मौजूद है और धनगायब मगर लक्षमी तो एक कलाकार है और कलाकार पकू अपने पर्टी से ज्यादा कला से प्यार करती है भी विजे मुझे माफ करना ज़रा देर हो शादी, सालगरा मुबारक मगर लक्षमी की का है विसनरा, बात क्या है कि अच्छाने कुने का प्रोग्राम निकला है तुम्हारी सालगरा के लिए हम इतनी दूर से धके मुझे खाते हुए पूना से चले आ रहे है और जिनकी सालगरा है वह खुद प्रोग्राम पे चली गई यह गलत पात अरे, आप शेकर मत कीजिए मैं हुना, आप क्या प्येंगे तुम्हारे हाथ से नहीं, लक्ष्मी जी के हाथ से प्येंगे आने दो उने कितनी देर हो गई, पक्ष्मी साब नराद हो अब आपका टलेफोन भी का ओ, कम इन, कम इन आप लोगों को आने में थोड़ी से देर हो गई तुम्हाम मेहमान चले गए कोई बात नहीं, आईए मैं, मैं बहुत शर्मिना हूँ बेसल बात यह है जहां हम शोग करें थी, वहां चाने रोशी जिली गई पही घंडों के बदरोश्णी आई अब चारटी शॉधूरे चोड़कर आना आडिंस के साथ नाइंसा भी होती ना जाहिर बात है जिंदगी में इनसान एक वक्त में एक ही जगर इंसाब कर सकता है अपने से करें या दूसरों से करें हाँ और मुझे तुम पर नाज है लखनी सालगेरा हम दुनों की थी अपनी खुशी तुम घरों में बाटकर आगई क्यों कुमार सारा अज यहां इतना बड़ा दिन था और आपके पत्निया आज नहीं थी यह आप उसकुरा रहे हैं आपके बहुत महान आत्मी है में तरह से यह तोफा कुबूल तरह भाएं तैंक यू तैंक यू मिस्टि कुमार मेरा ख्याल है बातें को ज्यादा हो गई है देखिए ना केक कितनी बेसबली से इंतिजा कर रहा है महान तो चले गए केक से मिठास ना चली जाए है आए ना इस खुशी के मौके पर मैं चाहूंगा कि यह केक आप दोनों काते आप क्या कह रहे हैं आप क्या हम दर गाते हैं कुमार साहब तम्हारे बेस्टन है मैं भी तुमारा बेस्टन हूं एला है और सचे दोस्तों वही कहलाते हैं जहां खुशी एक के ओर मनाता दूसरा लेकिन सेज। यह काम तो अद्धीकों करना चाहिए जबाजनी निम् counterparts संगीत के नाम ञिसमें प्यार कुंदू हो संगीत के नाम जिस से लक्षमी प्यार करती है संगीत के नाम जिस से कुमार साह प्यार करत है यानिके एक ही प्यार का करंट हमकी के Ettore में दोड़ रहा है उसी प्यार के नाम अपी एनिवर्सरी तु आज अरे आप में अभी तिक नाश्टा शुरू नहीं किया अजी अखवार को देखकर आदमी कॉलेज के लिए क्या हमेशा हमेशा के लिए लेट हो जाएगा यह पुरा पेश तुम्हारी और कुमार की फोटो से भरा हुआ है तारीफे इंतारीफे लिखी है यह तो पिछले प्रोग्राम के आज डिपोर्ट चापी है पेपर वालों ने मेरी बड़ी तमन्ना है कि तुम दूनों के प्रोग्राम कभी अपनी आखों सिर्फ अच्छा आप पहले खाईए बाद में देखिएगा अले आज ही तुम कितना मसका लगा रही हो है वैसे ही अपना मुटाबा पकड़ में नहीं आ रहा है और जिस दिन मसका ज्यादा लगता है उस दिन कोई नई फर्माश जरूर होती है आप तो लगता है दिल की किताब पढ़ लेते हैं चेहरा दिल की किताब होता है में साब और इस किताब को हम काफी दिनों से पढ़ रहे हैं तो बताएगी आज इस किताब में क्या लिखा है अभी लिखाई ज़रा धुंदी सी है ज़रा साफ होकर सामय आ जाए तो बढ़ लूगा और तुम्हें भी सुना आज तो भी बता बात यह कि आज शाम मेरा और कुमा साब का एक प्रोग्राम है आपको भी आना पड़ेगा हम यहां से साथ बज़े दिखलेंगी ठीक आज बज कुमार जी सही वक्तर प्रोग्राम शुरू करने के लिए मैंशूर है आपके शारत को सलाम करता हूं लेकिन एक मुश्किल है आज मुझे एक्स्ता क्लास लेनी है एक्जाम सबते हैं आज कोई क्लास मत लीजी एक दिन क्या मेरे लिए क्लास नहीं छोड़ सकते काई से चोड कि तोना मजा को सथ समझ को डर जाती हो आजा चलो कोशिश करूँगा नो कोशिश आपको आ नहीं पड़ेगा अच्छा ठीक आजा बादा हाँ बादा ठीक सारे साथ बजा दा अच्छा मैं आपके लिए जुस लाती हलो हलो हाँ मैं विजय बोल रहा हूँ कहा से बोल रहे हैं कॉले से कॉले से सारे सब बज चुके हैं तुमारा प्रोग्राम आठ बजे शुरू होता है मैं तुम्हें ठीव बक्तर पहुंचा दूँ ओके हलो सारी लक्षमी यहां प्रिंसिपल साब मुझे नहीं छोड़ रहा है मैं नहीं आ सकूँ आज बज़े में बताया आज बज़े में सिर्क फांस मिनिट बागी है मैं अपने प्रोग्रम पर कभे लग नहीं पहुंची अगर मैं बक्तर नहीं पहुंची तो मेरे इज़त, मेरे, मेरे रिपुटेशन सब खांप में मिन जाएगी हलो हलो बेवियों और सजनो आज की इस संगीत के सोरों से सजी हुई खुबसूरा शाम आपके नाम संगीत के चाहने वालों के नाम और संगीत के चाहने वालों को हमारा सला दिल सामके बैठिये अब मैं आपके सामने आपका वो मन पसंद गीत सुनाने जा रहा हूँ एक्स्क्यूज मी मिस्टर कुमात लेकिन लक्ष्मी देवी अभी तर्क नहीं आई और इस टैरीटी शो के इतने महेंगे टिकट हम लोगों ने आप दोनों के डूइट सुनने के लिए खरीदे हैं निराश मत हो ये ताप मुझे यकीन है कि वो जरूर आएंगी लक्ष्मी जी वक्त पर आने के लिए मशूर है वो आएंगी और जरूर आएंगी अगर वो नहीं आई तो अवल तो ऐसा होगा नहीं और अगर हुआ तो आप मैं ये संगीत हमेशा के लिए छोड़ दूँगा मगर मुझे विश्वास है कि वो जरूर आएंगी क्योंकि यहीं संगीत हम दोनों के दिलों में सांस मेता है अगर मैं सांध हूँ तो वो सरगम है अगर मैं राग हूँ तो वो रागनी है जलिए आज मेरे ये विश्वास का और उनके संगीत प्रेम का इम्तिहान हो जाए मैं गाना शुरू करता हूँ और देखते हैं कि वो पहले अंत्रे से पहले आती है या नहीं हुआ हुआ है पतजर तावं बसंत बहार एक परस के मौसम चार मौसम चार मौसम चार पाच्वा मौसम प्यार का इंतजार का पत जड़ सावन बसंत बहार एक परस्ते मौसम चार मौसम चार मौसम चार पाच्वा मौसम प्यार का इंतजार पाच्वा मौसम प्यार का इंतजार पत जड़ सावन बसंत बहार झाच्वा का इंत बहार पाच्वा याच्वा प्यार पाच्वा याच्वा कुल बूखे तो ये लिजु से बुल पुल जाए हर एक मासम आए जाए लेकिन प्यार का मासम आए लेकिन प्यार का मासम आए सारे जीवन में एक बार एक बार पत जर सारी बसंत बहार एक बरस के मासम चार मासम चार पत जर सारी बसंत बहार पत जर सारी बसंत बहार पत जर सारी बसंत बार पत जर सारी बसंत बहार पूल की लेना बादल बरते क्यार के मौसम में दिल परिसे क्यार के मौसम में दिल परिसे मेरे गले में अपनी नदर से मेरे गले मेरे अपनी नदर से दादक महों के हाँ पूबाद पूबाद तबूबाद गाने वालों के यू जोड़ी बहुत जल्द जिंदगी पर्की जोड़ी बनने वाली है लेकिन लक्षमी तो पहले से शादी शुदा है काहे कि शादी शुदा अमा ये कलागार लोग धर्म और समा से बहुत दूर रहते हैं कि पती की दिल पर क्या गुजरती होगी दिल पकड़े बैठा रहता होगा बिचारा अब एक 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 करके एक एक करके अरे आपने प्रोग्रम देखा नहीं कॉलिज में देर हो गई लेकिन निकलते हुए लोगों मुझसे जो सुन रहा हूँ वो बातों नो मुझे फागल बना दिया ये प्रिश्चर कुमार आप बहुत ज्यार्दा सिगरेट पीते हैं मैं तो सिर्फ दो चार बैगिट पीता हूँ इसका मतलब है कि अगर आपके दिल में जहांकर देखा जाए तो सब कुछ काला काला नज़राएगा आपको ये बुरी आदत फॉरन बंद देनी चाहिए मैं हजार बार बोल चुकी हो इतनी सिगरेट मत प्या करो लेकर ये सुनते ही नहीं देखिए तिर बो इनसान मेरा सिगरेट पी ना रोक सकता जैसे मेरी जिन्दगी पर बुरह को ठीक है मुझे तुम पर हक है ये सिगरेट नहीं प्योगे अरे क्या कर रही हो तुम मैंने कहा है तुम सिगरेट नहीं प्योगे ये हग तुम्हारा नहीं है ये हग सिगरेट मेरी पत्नी का होगा आपकी पत्नी जबाएंगी उनका हाख आपर होगा फिलाल तो ये मेरी पत्नी है क्या मेरा हग इन पर है कि नहीं तो क्या मैंने घर ले जाने की गुश्ताखी कर सकता हूँ? जरूर, शुक्री, आई गुद लाइट, गुद लाइट, गुद लाइट, गुद लाइट, आज एक पिरेड पहले क्लास चोड़ दी थी, बाथ था गया था एक कप चाय में लेगी? अब कपरेट सेंगे कर लेजी, मैं अपयाई अब कर सकता हूँ? अरे, आपने अभी तेर कपड़े में हिबदले? लक्षमी, मेरी खेर हाथ जी में कोई मिलने आया था? नहीं तो, आप से मिलने तो कोई नहीं आया? मुझसे ना से, तुम से कोई मिलने आया था? नहीं बाबा, कोई नहीं आया. चीक से याद करो. अरे, मैं कुछ सलसल के बढ़िया हो गए हूँ क्या? इतनी मामुल सी बत भूल जाओंगी? मैं जो बाब पूछता हूँ. उसका सीधे मुद जवाब दिया करो. अच्छा, बाबा, मैं कान पकटी हूँ. मैं सटिया गई हूँ. मेरी आदास खराब हो गई है. बस इसलिए आज से में एक नोड़ बुक है खुमी. जो को भी आएगा, उसका नाम इसमें लिख दिया करो गई. ये लिखी. ये चाहे है एक अरबापानी. आज कर शकर डालना भूल जाती हो? प्रफसर साहाब, चाही तो वही है. जो आप रोजा रफ़ीते हैं, शकर भी उतनी ही राली है, जिसमें आप पर सुन करते हैं. याद है, आप रोज कहा करते थे, लेक्षमी, मिठास शकर में नहीं, तुम्हारे उंग्रियों में हैं. तुम जिस चिज़ को छू लेती हो, उसका स्वाध ही बदल जाता है. मुझे अंजाने में कोई भोल हो गया हो, तुम मुझे थपड मार देजी, अगर गुस्या और नफरित की मार मत मरें, मैं, मैं आपकी नफरित रहन न सकूंगी. मैं आपको देर से आउंगा, आने पर मेरा इंतिजार मत करना. हलो, हलो, हाँ, कुमार, आज, नहीं, आज रहासर नहीं होगी, चूंकि मेरा मुझ ठीज नहीं है, नहीं, ऐसे कोई बात नहीं, हाँ, परसर साब, अभी-अभी बाहर गए है, सुभार अपना घर है, आजो, ओकी, बाए. कंग! कंग! कंग अज आटूं! बाहर बाहर डिज अजख, मेट थे ऑन बाहर वर पहलिगा! आप तो कॉलिस पही थे ना अपर बी के पिछे क्या देखने के लिए तुमारे उस चेहरे को देखने के लिए जिस पर तुमने इस खुबसूर शरीफ चेहरे का नकाब और रखा है मैंने कोई नकाब नहीं होड़ा नकाब आपने अपनी आउंखों पर और लिया शक्ता जबर्दसे मेरे खिलाफ मन में शक्त पहिदा कर लिया जटेख दीजे उस बेवन्या शक्त को वर्ना वर्ना क्या करोगी क्या करोगी मुझे छोड़कर किसी और का दामन थाम लोगी आप कहा थे जासिन अच्छे लगता है शेरिक तो वही है अच्छे में आपसा बदल लगे हां इसलिए कि तुम्हारी आत्मा के इसलिए क्या पता अब चला क्या पता चला कुछ बताई तो सही जाओ मेरा मुमत खुलवाओ आप कभी मुझे नहीं बेखे क्योंकि मैं पतिवरता हूँ जिसके दामन को किसे रहर मर्द में कभी देखने की हिमद नहीं की छोड़ा तो दूर की बात है तुम और पतिवरता तुम और पतिवरता तुम औरत के नाम पर एक कलंद हो आसलों से अपने गुराहों के दोने की कोशिश मत करो मैंने तुमारा हर रूप देखिया क्या रूप देखा है क्या किया है मैंने साफ साफ खुलों शब्दों में बताए आज मैं पूल पर ही रोंगी ये होक्म उस पसाराना जसके सास्त संगीत के नाम पर इयाशी करती हो क्या लोग उपसर लोगों के सामने मिलाकर तूप पड़ी की खैर मौजूदकी में उसे घर बुलाकर उसके साथ पड़ाइब पड़ाइब लगाईए तुमसे तुमसे तुम्हें अपने जिसम बेशती हैं तुमारी तरह पतीर रखा होने का डौन नहीं देशाती है तुम्हें पर ऐसे का पैल्जब मत लगाईए तूर हो जाओ में नज़े अच्ट जड़ाइब पॉप्का ठाभ हो जुमारी तुमारी तुमारी पर झी कर्दका पैल्जब आध तुमारी तुमारी यजभाई तुमारी तुमारी उवां जिस दिन बेगुना होते हुए भी फती की नजर में किर जाती जैसी मैं मैं जानती हूँ कि अगर मैं अक्ली परिक्षा दो तब भी मेरे राम मुझे स्विकार नहीं करेंगे इस लिए मैं आपकी सुक और शान्ती के लिए आपकी दुलिया और संहित की दुलिया को छोड़कर चारिए हूँ सिर्फ आपको प्रेम करने वाली तक्षमी अगर आपकार अंच और सिर्फ आपको फिर दुलिया जाए हुए अगर फिरफ को लिए ने जाए बोले ने काम किया है ति मैं एलेक्टिशन हूँ मैंने आपके हाल और बैट्दूम की का कंप्रेसर बदली किया हूँ यह विल लाया हूँ पार पार आप कि यही एक बुरी आदर इधर इधर भी जलता हुआ से जेंट मसल देता हुआ ठीक यह दो यह देंक जी सार कि यह दो अधर वह दो अधर करें एक रहा है ने कोई परशान नहीं एं अधर इस दर लक्ष्मी जी बला देशार मैं आप दोंको आपनी शादिक अन्विटेशन काट देने आएं शादी आप शादी कर रहे हैं यह सर वैसे मैं लक्षमी जी का भाव शुकर गुजार हूँ उन्होंने अच्छे घराने की लड़की मिलने चुरी तो कल आपने इसी सलस्रे में फोन किया था नहीं सर वो तो लक्षमी जी की साथ एक नए गायने की रियत्तु करना चाहरा था औ लेकिन का अंबाक फोग प्रिंटर ने काट टाइम पर दिया ही नहीं इस लहानी बाया वैसे लक्षमी जी दिखाए नहीं देरी सर वो चली गई चली गई मेरा मतलब है माहर गई तभी मैं सोची यह घर इतना सूना सूना क्यों लग रहा है सर इस पूरी दुनिया में जहां तक सूरज की किन्य जाती है वहां तक आपकी पत्नी जैसी देवी अगर भगवान भी ढूंदे तो गिनी मिलेगी आप बड़े चक्दीरवारे हैं सर आपका ये घर नहीं मंदिर है जिसमें लक्षमी जी जैसी देवी रहती है और आप उस इसलिए मैं आपके शेरन राख लिया कि जीते दो बुछ लॉग और खिलता हुम्म चाहे खुशी है चाहे हम है चाहे खुशी है चाहे हम है ये आशू है या शबनम है ये आशू है या शबनम है चाहे है कुछ भी एक मौसम है और मौसम का क्या इतवार इतवार पत जर सावन बसंत बहार एक बरस के मौसम चार मौसम चार मौसम चार पाच्वा मौसम प्यार का वकीर साइब हमें कहा है बांद रखा है खोलो ना आज मैं तुझे नहीं छोड़ोंगा आज मैं तुझे जिंज ओड़ोंगा भींज ओड़ोंगा चादर की तरह ओड़ोंगा अगा नहीं छोड़ोंगा राजा आजा राजा तुले मैं आगया उड़के महबत के परों से राम कटोरी मेरे दिल की कटोरी में तेरे महबत का पानी भर गया अरे तुझ शोच जब मैं भूका मरता था तब ही तुझको मैंने नोकरी पर रखा था तुभूश क्यों तेरी चकल है ना रवी की मरीवी मामी की तरह लगती है मैं तुझे माट डालना चाहता हूँ ने मतलब मैं तेरे प्यार में मरा जा रहा हूँ अब ये ले मेरी आंखों में तुझका लगा दे मैं तेरे मां की गली में सिंदूर भड़ता हूँ जी कैसी गंदी बात करने लगे हो ऐसे तो तुम लुच से पहले कभी न आई थे जब से बड़े वकील हो गया हो नाम हो गया है तो इच्चत गवाने लग गया हो देखो तो हमें बकरी की तरह बान रखता है वह इसलिए केश केश शेर को महबद की इस बकरी से प्यार हो गया है हम तुम्हें महबद की दो से तो नहीं बान कर रख सके मरखटिया की इस रसी से जरूर बान दिया है महबद के शीशे को नफरत का खुटना मार के फोड़ने वाले नागें पताओ उस आदमी का नाम हम उसकी मा को पूछेंगे कि तुने इसी ओलाद को क्यों जिनम दिया हम वकील है उसके सर में कानून की की ठोकेंगे अरे क्या चुक्या बेटिये बता हमको गुसा मत दिला वना में जब गुसा आता है तो आस्मान भी चीखुटता है देखा चीखुटा के नहीं ये कुटे के तरह का कुछ चीखरा आस्मान की तबेट ठीट नहीं लगती है शाद हाँ मेरा नशा उतर रहा है न इस लोग उसे का स्टेंड़ आस्मान जो उतर के कुटे पर आ गया है मैं थोड़ी पी लूँ हाँ वकिर साथ गड़का जो एक साथ मह हुचाए हुचाए वकिर साथ हुचाए हाँ रामका ठोली रामका ठोली तबाल म्दरास नहीं उख वी उकते इस लिसांबर प्रया हुचाए ठाईगा कर्भाष् हम अपनी मर्जी के मलिक है, जहां जो चाहें वो उगा सकते हैं, रोकने वाला तू कौन, तेरा समाज कौन, राम का तुरी, तुमारी ये आखें भटिंडा के अंगूर की तरह हैं, भटिंडा? तुमारे ये होट राजस्थान के आम की तरह है, तुमारे ये चेरा हेमालिया के तर्मूज की तरह है, ये अल इंडिया रेडियो है, चुन्नी बेवड़े से समाचार सुनिए, अभी आप फ्रूट सुलाट बनाने का सड़ा हुआ तरीखार सुन रहे थे, अब आप बुरे सुनिए, आज मौसम में बदमाशी की गर्मी है, आकास पे कमीने पंच के बाद अलग्छाए हुए है, अनुमान लगाया जाता है, कि जबरदस्ती इश्क करने वाले पर जूते बरसेंगे, तमाचार समाथ हुए कमीने बेवड़े, नमस्कार ये रेडियो तो बंद है, फिर ये स्टेशन के सब पकड़ रहा है, क्यों नहीं बेवड़े, जब तुम बंद कमरे में एक लड़की को पकल सकते हो, तो क्या रेडियो बंद होकर इस्टेशन नहीं पकल सकता, दो कोड़ी का रेडियो, तेरी इतनी हिमत, एक कोड़ी के वक आपकर तो नहीं तो कमरा भर दाएगा तू जाने नहीं आता हूं परी आमका चुरी अरी सुनो तो वक्की यह साथ का बहुत चड़ गई तो इस्ट करते रहे और पेट पकड़ कर भगी का पिलाया इसा रही तो इसा नहीं जमाल गोटे का कमाल है जमाल गोटा अब रात भर पकड़ के घूमेगा अपना लोटा मैं कमिंचर अब आओ आओ यह मेरा घर है कोई क्लास्वूं पुनें सब्सक्राइब आपकी तब्राइब खराव है कि आप बिमार लगने रहे हैं यहां भी अलग अलग रंग की होती है कुछ चेरे से बदा चल जाती है और कुछ तिल में बैठ जाती है क्या यह सच है कि आपने इससे बादे दिया है अगर तुम अपनी पढ़ाए की फिक्र मुत करो ललीता मैं प्रफेसर वर्मत से कहकर जाओंगा वो तुम्हें पढ़ाएंगे नो सर मैं अगर पढ़ूंगी तो सिर्फ आप से वरना किसी और से नहीं पढ़ूंगी प्लीज सर अपना रेजिगनेशन बापस ले लीजिए ना नहीं बेटे इस सोचा समझा हुआ फैसला होता है और फैसले आसानी से बदले नहीं जाते नहीं सर प्लीज इससे पर मत दीजिए हमें छोड़कर मत जाएंगे हुआ है हम लोगों को आपसे इतना लगाव हो गया है यह बात में आपको समझा सकता हूं और नहीं आप इसका अधा लगा सकते हैं अगर आप चले गए तो हम लोगों का पढ़ाई से मन उट जाएगा अब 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 बचाई है मजे नाज है तुम दुनों पर आज के जमाने में एक उस्ताथ को इतना प्यार इतनी उसद देने वाले स्टूट्स कहां मिलते हैं मैं दुनिया में कहीं भी चला जाऊं तुमारी याद हमेशा है साथ रखूँगा जिनहें जाना है बताच आएंगे उन्हें कौन रख सकता है मामी तुम नहीं समझोगी सर इतने अच्छे हैं की मैं और अभी बलकि कॉलेज के सभी सुन उनकी जुदाएं नहीं सेपाएंगे ऐसा लगता है जैसे कोई बहुत ही करीबी अपने रिश्टेदार हमें छोड़के जा रहा हो ठीक है जैसे भगवान की मरसी हम इनसान तो मजबूरी की मित्य से बले हुए कुतले हैं वक्त का हाथ जब चाहे इस मित्य के दिल को तोड़ देता है जब चाहे जोड़ देता है हम कर भी क्या सकते हैं चलो बेटी खाना कालो मुझे भूग नहीं है देखो जित मत करो भगवाने चाहे तो कुछ न कुछ राता निकलाएगा चलो अन्तरा निकली नहीं कहोगे यादिकार तुम्हे हमेशा के लिए खोचुका हूँ मैं जानती वाँ पैसे क्यों कह रहे हैं बेवी खर से सुहा के निकली थी और बित्वा के रुपने मिली तो कोई भी मरते से ही सुचेगा जो आप सुच रहे हैं मैं कुछ देर के लिए अंदर आ सकते हूँ हाँ आई बेवी खर मुझे कैसे मिला मेरे मां का सिंदर कहां गया जाना चाहेंगे जानने की या पूछने की इमत नहीं ही मुझ में मुझ के तूफान के चपड़े हैं जो इंसान को कभी एक किनारे पर फेंगते हैं कभी उणा कर दूसरे किनारे पर फेंगते हैं कि अधे कि अधे ज़ाए सिंदर से मिलने गई उसके पती जाट मने बिस्निसमेंट थी इस रेडा का घर तलाश करती जा रही थी हुआ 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 कि अब कैसी देबे थेंगी फिक्रिक की कोई बात नहीं है दो ते दिन में ठीफ हो जाएगी थेंक युवरी मिच डॉक्टर मैं एक बार फिर ललीते को देखकर आता हूँ जी अब रहे हैं आप बिलकुल ठी गया है और मेरी बच्ची की जन बचाने का बहुत बहुत शुक्रिया आप अपना पता बदा दीजी मैं खुद आपका अपनी घर्द फड़ाऊंगा जी मुझे सुनितर कपूर के घर जना है वो यहां के मश्यूर बिजनिसमेन प्रेम कपूर की पत्नी है आप सुनिता वो कैसे जानती है हम दोनों कॉलेट की सहलिया है उस जमने में भी जब भी मेरे सामने कोई मिश्किला आती थी तो मैं दिल हलका करने के लिए उसके पास जया करती थी आज भी इसी मकसद से मैं उस और जिस बच्ची की आपने जान बचाई वो हमारी बेटी है ललिता क्या यह तो ऐसे लग रहा है कि जैसे भागवाने चमत कर दिखा दिखा दिया अच्छा सुनिता कहा है तरब नहीं हो थे उससे मिलने के लिए आपको बगल वाले कमरे में चलना होगा वो वही है आई सुनिता अब दुनिया विए साफसे मर चुकी है लेकिन मेरे लिए अब भी जिंदा है जब भी मैं किसी चीज क कमी में सेशुज करता हूं या तुखियो होता हूँ तो इस कमरे में चलाता हूं तरसा लक्ष्वी जी इंसान के बद जब कोई चीज होती है तो वो उसकी कदर नहीं करता और जब वो उसे खोद देता है तो फिर वो हाथ मलता रह जाता है खैर लक्ष्वी जी ये बदाएए मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ डॉक्टर अंकल इंजक्शन मत लगाएगा बहुत दुखता है नहीं लगाएंगे लेकिन एक शर्त है आइंदा हमारे गुडियां आख मिचुरी और चोर पुलिस का केल नहीं केलेगी अच्छा बबा नहीं केलेंगे प्रॉमिस हाँ प्रॉमिस चाबाश उता ना खस तो हमार पिड़ाजी भी रोते अम्मा में भी बहुत रोती है ना श्ष्ट बड़ा दुख हो आपकी दर्द बरी कहानी सुनका लेकिन आफिकरना करें यह आपी का घर है आपकी हर तरह से मुदद करना मेरा फर्द से है प्रेम साब आई डोक्टर लालीता बिलकुट ठीक है खैर प्रेम सामें चलता हो फदा आपिस पापा पापा अरे लेलिता तुमने पर पापा का क्यों बुलाया मेरे पापा है ना मुझे मेरे जिनम दिन पर बहुत बहुत पर अपशा देन वाले है क्या मेरी ममी जो बगवान के घर से वापस आ जाए और फिक कभी यही ने तुमने मुझे बिलाया पेटा हाँ पापा इन सब को भी बता दीए आपने मुझे क्या कहता मेरे बड़े से क्या होने वाला है अरे हाँ उस दिन बहुत शांदार फंक्शन होने वाला है और फंक्शन में कोन आने वाला है पंक्षन में हमारी बेठी की मम्मी भगवान के घर से उसके जिनन दिन का शानदार तोफ़ा देने के आने वाली है और पर वो कभी भगवान के घर वापस नहीं जाएगी है ना हाँ बेटा भगवान को और दित भीजिये अगर मन्जूर हो गई तो कभी वापस नहीं जाएगा देखा पापाने क्या का चलो हम जाकर खेल पर यह मुश्किल मेरे खुद की पैदा की हुई है लेकिन मैं मुझबूर था ललिता और बच्चों की माओं को देखकर बहुत रोया करती थी और मैं उसे बहलाया करता था कि उसकी माँ भगवान के घर गई है वापस आजाएगी लेकिन मुझे यह पता नहीं था कि यह बात इतना जड़ पकड़ लेगी अगर अब उससे बताता हूं कि उसके माँ उसके माँ मर चुकी है तो वो यह सद्मों बरदाश नहीं कर सकेगी क्योंकि डॉक्टर के कहने के मताबिक उसका दिल बहुत कमजोर है समझ में नहीं आता मैं क्या करूँ लक्षमी जी एक मेरवानी करेंगी मुझे मुझे कहना तो नहीं चाहिए क्या आप एक दिन क्लिया रूप चाहेंगी कल उसकी साल गिरा है इस ड्रामे में ठोड़ी देर के लिए सालिल लिजी सिर्फ एक दिन के लिए उसकी मम्मी बनका है आपके सहली की बेटी के लिए आपका बड़ा उपकार होगा देखें मैं आपको बिल्कुल मजबूर नहीं करता हूँ लेकिन उसे रिमेटिक हाट है दस सालों तक उससे नाजुक नाजुक बातों से बचा कर रखना होगा अगर आपको कश्मी जी आपकी खामशी बता रही है कि शायद मैंने कोई गलस सवाल कर दिया हो यह कोई ऐसी बात कह दियो जो मुझे नहीं कहने चाहिए अगर मेरे किसी बात से आपको दुख पहुंचा हो तो मुझे माफ करते चिखाओ आपको एपी बर्डे तू ललिता यह लो ललिता, क्ये काटो? नहीं पापा पहला प्ता वादा पूरा करो और मम्मी को बुला जब तक मम्मी नहीं आएगी जब तक मम्मी नहीं आएगी जब तक बर केक नहीं काटो जब बैटा मैंने खुद तक मम्मी से बात की और भगवान जी नहीं कहा के तुम्हारी मम्मी दो तिन दिन तक महा रहेंगी और उसके बाद अपनी बेटी से मिलने ती दे मावले शुरा जाएंगी पापा अप्तर जूट बोल रहे है मम्मी अगर भगवान के यहां है तुरात को यहां कैसे आएठी नहीं बेटे नहीं तुमने धरूफ स्पने में देखा होगा क्या बात करते हैं पापा मैने अपने आखों से देखा है और आप केसे स्पने में देखा होगा अच्छी बात है पापा आप अपनी आखे बंग कर'يे तरिया ना लो आखे बंद कर ली चलो डाक्टर तुम्ही आखे बंद करो अच्छा भई हम भी आखे बंद कर लेते हैं लो पापा अब आखोर ये पापा आप तो ममी की तुम परसे देख ले तेसे पहली बार देखाओ है ना दोस्तों मेरी ममी परिवज रही हो आंके घर प्राइए इसलेट की सुन्दर है अच्छा ललता बीटी पहले केक काटें नहीं पहले आप हमारा हाथ पकड़ो हमें पप्पी डो तर हम केक काटेंगे अब काटा अच्छा तालिया हुआ है आप एप और दो लेता, लेता, प्रेम सहाथ, प्रेम जी, लक्षमी जी, क्या होगा लक्षमी जी, प्रेम जी, कुछ गोंडे लोगा है, और वो जबर्दे से ललता कुथा कर ले गए, क्या? पॉलिस को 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 पॉलिस उसे पीता जी की बहुत सारी दॉलत परबाद कर दी, अब पीता जी ने तंगा कर उसे जाइदा से बेड़कल कर दिया, और सारी जाइदत मेरे मेरे नाम कर दी. हलो? अस्टे भाई सार, मैं आपका सखा सो देरा पाई? प्रभलब, प्रभलब, अगर ललिटा को कुछ हुआना, तो मैं तुम्हें जिन्दा नहीं चड़ूगा. मैं जानता हूँ कि तुम अपनी बेटी या ललिटा से बहुत प्यार करते हो, इसलिए पोलिस में कोई ख़बर नि करोगे. वैसे वो औरत कोन है, लगता है जो मैं जेल के इंदर था, तुमने दूसरा चक्का चला लिया, मेरा मतलब है दूसरी शादी कर ली, लो प्राब्लम, लैसे वो खुबसूरत है, लगे रो, बखवास बंद करो, मतलब की बात करो, मतलब की बात तो कर रहा हूँ, तल सुबह सीदे महां से अपने वकील के पाख जाओ, और एक वसीयत नामा तयार करवाओ, जिसमें ये लिखाओ, कि तुम बिना किसी जबाब के मुझे, यानि कि अपने सुदेले भाई को, अपनी सारी जाइदात का वारिस बना रहा हूँ, का मिलो दुम से, जहां शहर खत्म होता है, महीं से जंगल शुरू हो जाता है, वहाँ पर एक वुरानिक कोठी है, महीं आजाओ, आए भाई साब, आए चड़ाप, अपनी शैतानी जबान से मुझे भाई मात का है, जो इंसान अपने पिदा की मौत का कारण बन सकता है, जो दौलत के लिए अपनी मासूब मद्दी जी का अगवा कर सकता है, वो कमीना मेरा भाई नी हो सकता, मुझे कोई शौक भी नहीं, क पापा, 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 चाबाज, आज तक सारी तुनियों को मैं धोका देता है, आज तुम, जोखेज थोका देने हो, नकली वस्यत और नकली रुपया देने हो, मत भूलो, के शेरा के चहरे पे शैतान की आंक्ते है, और तुम, उन शैतान की आंखो में धोका देने हो, देने हो, लो प्राबला, आज हमारा पूरा खांदान ही खत्म हो जाएगा, शेरा, इतने आसाzessन ये यूना, माल सालेको! बाल सकते हैं, बाल सकते हैं। इर्ण केहां जाम राटीना, माल सकते हैं। झाल झाल हुआ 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 हुआ! हुआ हुआ हुआ! हुआ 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 हुआ! हुआ हुआ हुआ! ले चलो इसे! क्या हुआ? ठीक तो है ना? नहीं ठीक हुआ, चलो! अपने गाड़ यहां क्यो रुकती? बागवान के पाद जाने के लिए! आई लक्षमी देवी! मैं आपसे कुछ जरुरी बाते करना चाहता हूँ! प्रेम बेटे, तुम ठीक तो हो ना? हाँ, सावी जी, बेलकुल ठीक हो! क्योंकि अब सुनीता के पाद जाने का वक्त आगया है! यह क्या कह रहे हो बेटे? मैं जारा हूँ, लक्षमी जी! लालिदा का अपना इस दुनिया में अब कोई नहीं है! लालिदा को अपनी बेटी बना लीजी! एक मरने वाली की आखरी खायश को पूरा कर देजी, लक्षमी जी! वारना मरने के बार भी मेरी आत्मा को शान्ती नहीं मिलेगी! ऐसा मत कहिए, प्रेम साथ! आप जरूर अच्छे हो जाएंगे! नहीं, लक्षमी जी! समय बहुत कम है! आप मुझे देवी मा के सामने वच्चन दीजिए! कि आप मेरी लालितार को अपनी बेटी की तरफ पाल पूसकर बढ़ा करेंगे! आप खामुश क्यों है? कोई पुन्दे नहीं, कोई पुन्दे नहीं! अच्छे बाधी, प्रेसाब! आज से में ललता को इसे पालूगी! जैसे मैं इसके मा हो! मैं मा बनकर इसके परवरिश करूगे! मैं वचन देती हो! बादा करती हो! मेरी और मेरी पत्ने की एकलोती सुहाग की निशानी को स्विकार करने वाली देवी! मैं एक मामुली इंसान होकर तुम्हें आशिरवात देता हूँ! कि एक न एक दिन तुम्हारा सुहाग तुम्हें जरूर स्विकार करेंगा! करेंगा तुम्हें वाली देता हूँ! कुछ नहीं पेचाना मैं तुम्हारा जमीर हूँ लेकिन इस महानता का अनजाम क्या होगा यह भी सचा है हाँ होगा तुमने यह बचन देकर होते हुए अपने आपको विध्वा बना दिया हाँ हाँ विध्वा लेकिन, लेकिन मेरा सुहाव तो जीवित है बैते इस बच्ची को ममता का प्यार देने के लिए मैं ये बच्ची निभा रही हूँ ये बात तो सिर्फ तुम जानती हो लेकिन आज तुम दुन्यावालों के नजरों में इस बच्ची की मा बन चुकी हो और इसका पिता अब इस दुन्या में नहीं है कल को लोग तुमसे पूछेंगे कि इस बच्ची का बात तो मर चुका है फिर तुम मांगने सिंदूर क्यों लगाती हो तो क्या जवाब दोगी जब ये बच्ची बड़ी होगी तो ये भी तुमसे सवाल करेगी कि मां मेरे पपा तो मर चुके है फिर तुम्हारी मांगने ये सिंदूर कैसे तब तब उसे क्या जवाब दोगी जवाब दो लेक्ष्मी क्या जवाब दोगी बोलो क्या जवाब दोगी बोलो क्या जवाब दोगी जब ये बच्ची बड़ी होगी तो यह भी तो सवाल करेंगी जी मा, मेरे पपा तो मच चुके हैं तो तुम्हारी मान में इस सिंदू है से तो उसे क्या जवाब दो जी? जवाब दो लेक्षणी बलो क्या जवाब दो दो लक्षबी जी अब मुझे नेरी मा के सामने वच्चन दीजी कि आप मेरी ललिता को पाल को उसके बड़ा करेंगी जवाब मरने के बाद मेरी आत्मा को बेती बेती इतनी रात को यहां स्वाबी जी संकत कंचो और भादा मुझे हिला रहा है इसे मंदिर में मैंने एक मरते हुए कुवाचन दिया था कि मैं ललिता को अपनी बेटी के तरफ पाल पॉसकर बड़ा करेंगी लेकिए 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 कैसे हो पाएगा स्वाबी जी क्यों बेटी मेरे दबरी हो गए एक दिन मैं से सवाल करेंगी इमा तैरी तो मर चुके है पर आप मांगों सिंदर क्यों लगाती है तो मैं क्या जवाब दूँगी मेरे तो समझ में नहीं आ रहा है कुछ समझ में न आये तो भगवान से छोड़ देना चाहिए भगवान हमेशा हर इंसान की रक्षा करता है लेकिन तभी-कभी इंसान को भगवान की रक्षा करनी पड़ती है उस नन्नी बच्ची में भगवान है और उसकी रक्षा करने के लिए अगर तुम्हें अपने सुहाद की निशानी भी चुपानी पड़े ना तो कोई पाप नहीं आ जब की रख प्रीथ और उसके लिए पाप भाप ने सुहाद कैने सुहाद की राफ प्रीथ पाप प्रीथ पुपाब की रछीड है बाप पाप पाप और वभावाद की रवाद पाप, व्यार टुम्हें कि देखा बेटी नारी के सिंधूर की रक्षा करने वाली तेवी मां की यही इच्छा है इसलिए उसने तोवारा सिंधूर दुनिया की नदरों से चुपा कर कि अपना कर्टव से पूरा करने की आघ्या देदी है कर्दा सोहागनगा वीपी इस तरह पते के होते हुए मैंने अपनी माँ का सिंदूर और मारते के बिंदी हडा दी और और अपना मंगल्दों दुन्या के नजरों से छुपा रखा एक देवी की तरह जिंदगी गुजाने वाली को सिंदूर अपिंद्या की क्या सरूह था लक्षमी तुम तो पहले भी अच्छी थी लेकिन अब तो अच्छाईयों किसी माँ पार कर चुकी हुआ और मैं मैं एक अमबख्त शक की चिंगारियों से लगाई हुई आग में उनकी अग्नी परिक्षा ली मगर राम राम ही थी सीता उनकी जेगा कभी न ले सकी आप हे मेरे राम ही आपसे अंचने में कोई भी कल्टी हो गए हो लेकिन आपके सामने सर मेरा ही चुका होगा पुजा आप हेगे करमे लक्षमी खुमार साब सच कहते थे तुम और अगी देवी हो मुझे मेरी देवी खब में लिखी ये तो तक तिर के रामा लिखने वाने राम ही चानती है मैं क्या कह सकते हूँ इंतजर किजिए उन्होंने अलग किया है तो मिल लेकर आज साभी पताएंगे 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 आज से इतना प्यार क्यों करती है क्योंकि तू गाता बहुत अच्छा है मेरा किशूर कुमार है चपीर कुमार है तो तानसें के बारे में तिरा क्या ख्याल है अच्छी पिक्टिर थी लगे थी शीला थेगर में अब भूत नीक है जाए जाए तेरे को गाना पसंद है खाना नहीं मालिक खाना नहीं गाना हमका पसंद है मालिक प्रेक काम कर यह टनी का क्या गाएगा अच्छा इसका और मेरा मुकाबला कर जीतेगा उसके गले में तू वर्म मला पैना देना भूल मंजूर है हा मालिक मंजूर ह हमका मंजूर है तेरह मंजूर है हाँ मंजूर है सुन नहीं आउर ओ आउर आउर ए प्रआप प्रआपम प्रती जो में पाँना पड़ा ओ बंड़ा सुर्द अभी जापड़ा जाना पड़ा जट्ट परने लिए भाँने जहत्पत खूंगत खूल मुकरा दिखा हसीना जटपत खूंगत खूंगत खूल इसके संग मत बोल हसीना यह बड़ा कमीना जट बट गूंगत खोल, खोल, मुखडा दिखा हसीना जट बट गूंगत, जट बट गूंगत खोल खून झाल, जरब पड़ला कहो झाल तूने कितना प्यार किया था पहले भी एक धो बन से अरे भूल गया यादे यादे तुझको कितनी मार पड़ी थी मेरी एक पडो संसे यादे ना आया है यादे रहना पड़ा अस्पदाल में तुझको पूरा सवा महीना जड़बट गूंगत खोल खोल मुख्राओ दिखा असे ना जड़बट गूंगत जड़बट गूंगत जड़बट गूंगत खोल जड़बट बीड़ गुझको जड़बट गुझको हुआ हुआ है यह कुछ और है डांस नहीं, तेरा कोई चांस नहीं, छोड़के तू सुड़ दाल न चल, कवे हंस की चाल न चल, वे जोश जवानी तुझे तला, अरे बुझ्धा गोड़ा लाल लगा, अरे यह बात है, तुर देखो, देखा, देख का मर्दा का मजरा, कर ले तू आरा मजरा, आने लगा मेरी जान अभी से, आने लगा मेरी जान अभी से, हाँ, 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 तुझे पसीना, जट बट गूंगत, खोल, खोल, मुघडाव देखा, पसीना, इसे के, मैं तु बोला, यह बड़ा, लेड़ गया, अरे इक सो गया, एक कंदो करने की अलाज सो गया, तु हार गया, मैं जीत गया, देखा वाँ, मैं तो गी आरी तव्त 하는데 के अलाज सो गया, जीत ग्ट, ंपी तड, जीत गूंगत को.. को, को खूंगत को.. को … ललीटा और इसके वापस लेगे प्रफिसर साहा ऐसा लगता है आपने ललीटा पर जाजू कर दिया है आपके बरगर तो ऐसे उदार्स हो गई थे जैसे उसका कोई खाजाना खो गया हो बाइर है बापके बगर बेड़ी का यही हाल होगा हमारा पर सभी बड़ा हक था अब हम इसे खूब पढ़ाएंगे और देहज में इसके ससुर को तिक्री देंगे तो उन्हेंने शर्त रखी है साहब हमारा पैसा आया यह लो तुम आकर आया कितने रुपे बीस रुबे साहब यह बीस रुबे नहीं है आपके शादी होती है कि अपके शादी होती है हाँ हो चुगी है तो फिर आपके पत्नी कहा है यह रहती है यह तो दिल है कोई घर थोड़ी है जो आपकी पत्नी आ रहती है अधे घर में तो सभी रहते हैं लेकिन पत्नी जो महान होती है वो दिल को घर बनाकर महान रहती है तुम भी अगर पास हो गई और मेरी नजरों में महान बन गई तो तुम्हारी जगा भी इसी गर में होगी सर आपके बच्चे कितने हैं एरे दो बच्चे हैं एक बेटी और जो मेरी बेटी से शादी करेगा तो मेरा बेटा ही हुआ ना आपके बेटी का नाम लालिता और आपके दामाद का नाम मैं बता सकती हुआ एक बड़ा ही नालाइक अख़ड किसम का लड़का है एक बार क्लास्रूमें ब्लाकबोर्ड पर अपने प्रोफेसर की तिस्वीर बनाने जा रहा था तो खुद की तिस्वीर बना बैठा यूज टिक्पिट इडियाट भूआ नहीं तुझे मैं अपने होने वाले पते को घरा बोलती है संभालकर परसाथ आइना देखे जी बालों में सबेडी आ चुकी है अरे ये बुड़ापे की सबेडी नहीं ये तो मौबबत की चांदी है जो दिल से उचल उचल कर बालों के जंगल में अटक कर रह गई है कभी मौगा मिले तो इस दिल के ज्वारा मगी में जहांका तो देखो नम सारे मुझे भूल जाने लगे वक्त बे वक्त तुम यादाने लगे वक्त बेवक्त तुम याद आने लगे लाम सारे मुझे बूल जाने लगे वक्त बेवक्त तुम याद आने लगे रात बेवक्त तुम याद आने लगे वक्त बेवक्त तुम याद आने लगे वक्त आने लगे वक्त तुम किस्ट बेवक्त तुम पिएनड़Jeं याद वक्त तुम आप गभाजोजे को जा लगा है कोई बाद ना मझे फूल जा लगा। सच कहो दर्द ये तुमको कैसा लगा। सच कहूं गर्दिये तुमको कैसा लगा वक्त बादा मुझ को एका लगा लोग डॉली में मुझे को भी ठाने लगे वक्त बेवाद तुम ना दानी न दे नाम सारे मुझे भूल जाने लगे वक्त बेवाद तुम्या दाने लगे वक्त बेवाद तुम्या दाने लगे आज तक दुनिया हमको सथाती रही दो दिलों पे लिखाती रही ये मुहबत हमें आजमाती रही अब मुहबत को हम आजमाने लगे वक्त बेवाद तुम्या दाने लगे वक्त बेवाद तुम्या दाने लगे वक्त बेवाद तुम्या दाने लगे आजमा लेवाद पुम्या दाने लगे जोड़ दिल के कहँ पाशा के कभे जोड़ दिल के कहँ पाशा के कभे जोड़ दिल के कभी जोड़ दिल के कभी आग तुम मेरे दिल में लगाने लगे वक्त बेवस्त तुम यारानी लगे नामों सारे मुझे भूल जाने लगे वक्त बेवक्त तुम यारानी लगे रात भावे हाँ मुझे का जानी लगे वक्त बेवक्त तुम यारानी लगे वक्त बेवक्त तुम यारानी लगे वक्त बेवार्ट तुम यादाने लगे अरे रे एक दिन क्या लेटाई तो इतना गुस्ता मुझे छोड़के जाने लगे अच्छा लालिता अगर हुआ क्या? कुछ बताता स्रही मुझे सवाल मत पूछो अगर हिम्मत है तो जा कर अपनी मा से पूछो अरे साथ छोकरी के चक्कर में तुम अमारा भाड़ा भी भूल गया थोड़ी देर में आता हूं तुझे अक्टिब बेदूँगा हाई ललिता मुझे फिरा कर चला गया न ललिता ओल्ड इसकोल जो नया है वो बेवफा जैसे रूवी अब यवी वक्त है मेरा हाथ थाम लो जिंदगी पर हैश करांगा मिरजान वाफ क्या इंडियन नारी है वाफ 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 तुम तो बड़े स्टाइस रिश करने जा रहे थे लेकश्का बेटी हगा उसमें टूमारे के तो दिन में तारह नजर आघा हूँ अरे गुसा थूप दे मुझंये तुक लेना नहीं है ऐए चाहिख देना ही होगा लड़की है कौल तेरी नानी लगती है, कमाल है यह शहर की सबसे दौलत मन बेवा लक्षमी देवी की बेटी लक्षमी की बेटी है? हाँ और इसकी शादी मेरा सबसे बड़ा तुश्मन रवी के साथ होने वाली है बेट प्राब्लम यह शादी नहीं होने चाहिए अगर यह शादी हो गई तो सारी दौलत उस लड़के की हो जाएगी और मैं सड़क पर क्या वात है? तुमको ज़्यादे जजबाती हो रहे हो? बेटा, तुमने सोने का अंडा देने वाली मुर्गी देखी है? देखा नए, फिर्फ तुना है बेटे मैंने देखा भी है और सुना भी है यह लड़की हीरे का अंडा देने वाली है तुझे कैसे मालम? तुम्हे लड़की से मतलब आम खाने से मुझे तो हर हाल में यह लड़की चाहिए मुझे हर हाल में आम चाहिए यानि के डॉलर देखो बटा, तुम्हें लड़की मिल जाएगी और मुझे बड़ा-बड़े आम इस शोब काम में हाथ मेलाई लेते हैं तबी, सुनो तो हट जा लालिता, मेरा रास्ता छोड़ दो नहीं, आज तो रास्ता नहीं छोड़ूगी और उस वापत नहीं छोड़ूगी जब तर तुम नहीं बदा देते कि बात क्या है, तुम किस विज़े से नाराज हो जाओ लालिता, मेरी जबान मत खुलवाओ आज जबान खोले बेखेर तो, मैं तुम्हें जाने भी नहीं दूँगी इमत है तो सुनो लालिता, तुम एक तुम एक पचलन और पतकार मा की बेटी हो बदी शराफत का ढ़ोंग करने वाली एक अया शरत की बेटी हो तुम बदी तुम्हारी विद्वा मा, प्राफेसर वीजाई चौदरी की बाहों में बुरी तरह से लिप्टी हो थी बद तुम्हारी जुबान पर आही कैसे मेरी मा को गाली देते हो आज के बाद मैं तुम्हारी शकल भी देखना नहीं जाती I hate you, I hate you No problem Londia hit ममी मैंने क्या दिया है कि मैं ये शादी नहीं करूंगी मतलाब नहीं करूंगी तुनिया इदर की उदर हो जाए मैं नहीं करूंगी, नहीं करूंगी, नहीं करूंगी लेसा, ये क्या भागलपन है शादी की तमाम पयारिया हो चुकी है और तुम कह रहे हो कि ये शादी नहीं करूंगी मजग है क्या मैं ये शादी किसी हालत में नहीं करूंगी रवी ने कुछ कहा कुछ नहीं कहा किसी ने ललिदा, तुम उसे कुछ चुपा रही है तो उन्हें आज तक अपनी मा से कोई बात नहीं चुपाई आज भी मत चुपा बता बात क्या है नहीं बता सकती मा नहीं बता सकती जिस बात को मैं बरदाश नहीं कर सकी उसे तुम कैसे बरदाश कर सकोगी ममी मैं रवी को कोभी वाप नहीं करूंगी देख बेगे जहां सर्चा प्यार होता है वहां लड़ाय जगरे घलत विम्मी होती ह और घ्रात्ताय में बहुत है ये उससे पहले ही बज़ादेना चाहिए परना कभी कभी ये चिंघारी सबसाई घर को जलाकर खा कर देती है है उसके मंट कर मैं रौज लज करोगी नहीं मा तुम रवी-स नहीं बात करोगी अगर तु मेरी माँ हो तुम्हें अपनी बेटी की ज़त प्यारी है तु उसे कोई बात नहीं करोगी मम्मी मैं रवी को कभी माफ नहीं करूगी कभी नहीं कभी नहीं प्राफेसर चौदरी बहुत जबत करने के बाद मैं तुमसे यह कहने के लिए आया हूँ कि आज शाम सूरज जुबने से पहले ये शेहर छोड़कर चले जाओ वरना इस लोहे की सलाख से मार मार कर मैं तुम्हे ये दुनिया छोड़ने पर मजबूर कर दूँगा क्या मैं पूछ सकता हूँ कि मुझे मेरे स्टूइन्ट की तरफ से ये इनाम किस खुशी में दिया जा रहा है तुम्हारे असलियत के बदले, या तुम्हारे काले कार-नामों के बदले अपने इस भोले चहरे से तुमने बहुतो दिनों तक तिक bonito बनाया मगर तुम्हारे इस मासूम च serie के पिछे चुपा हूँ तान मैं अपनी आंकों से देख चुका हूँ परफिसर तुम लोगों को तो शराफत का सबक सिखाते हो लेकिन खुद खुद पापी हो एक गिरेव इंसार हो तुम्हें लालीता की विद्वा मा के साथ प्यार का गंदा और घिनाना नाटक करते हुए मैंने अपनी आखों से देखा है है को जवाब तुम्हें पास जवाब तो ऐसा है अगर दूँगा तो पैरों तले जमी निकल जाएगी लेकिन इस वक्त खामोशी ये बेटर है कभी ने कभी मेरे बदले वक्त खुद तुम्हें जवाब देगा वक्त जवाब दे ना दे मगर मैं तुम्हें चेतावनी देने आया हूं कि आज के बाद तुम्हें शहर में नजर नहीं आओगे अच्छी बाद तुम्हारी चेतावनी का बहुत बहुत चुदिया क्या बाद हमें रवीन आपके पास भेजा है यह कहने के लिए कि जितनी जल्डी हो सके आप ये शैर खाली कर दीजिए कर देंगे ना सर मेरे घर में मेरी इजासत के बगार चोरों की तरह घुसा है और मुझे धंकी तरह हो जी आ सर सिर्फ एक ही रास्ता है कि तुम इस शहर से बार चले जाओ नहीं तो हम तुम्हें इस दुनिया से भाल ले जाएंगे क्योंकि हम ठहरें भाड़े के टट्टू जैसा रभी बोलेगा वैसे करना पड़ेगा ना राइट राइट कि कर दो । किल वकरिप लिए कर दो करने कर दिरैंगい प्रफसर ताप पर गुंदर में हमला कर दिया जियां जियां वो बहुत जखमी हालत में उनके होटों पर एक शब्द है लक्षमी लक्षमी उनसे कहें मैं अभी आ रही हूँ हाँ कि अभी है कि या बात है ममी कहां जा रही हो वह वह आज शायद्थों का अखरी सोवार है ना मैं मंदर जनब भूल गए तेरा खाना तयार रखा है तो खाले मैं अपनी भगवान को देखकर जल्दी वापस आजाओंगे है बगवाद ए क्या अब बुरी तरह खाल हो गए है चलता है लक्षमी जखम सैने की आप तो आदत सी पढ़ गई है शायद दिल में जगा नहीं मिली इसलिए जखमों ने शरीर पर ठीकाना बना लिया पर तुम्हें किरसे पता चला किसी ने फोन करके बताया लेकिन बता है तो सही यह सब यह सब किस ने किया यह कुछ गुड़े लगिन इसमें रवी का कोई खुशूर नहीं है लक्षमी रवी ने हम दोनों को एक साथ देख लिया और और उसने मुझे यहां से चले जाने की धंकी भी थी तो ऐसे देखा जाए तो रवी का कहना भी सही है अगर मैं या रहा तो तो हम दोनों जरूर मिलेंगे और हमारे मिलने से उनका प्यार अद्नामी का शिकार होगा उनकी शादी टूच जाएगी इसी बहतर है कि मैं मैं यहां से चला जाओं मैं साबत कहिं मैं मजबूर कई लग्ष में मेरे जनदा होते हुए भी व्द्वा का जीवन गजारा मेरे मर जाने पर भी तुम विद्वार ही रहोगी लेकिन मैरे यहां से चले-जाने से ही लालिता की मांग मिरं पाट जाएगा आपको पाया भी है तो खोदेरे के लिए आज मेरा सुहाद मुझे मिला है उसे अपने कहने की इजादा तक नहीं मुझे एक रिपा किछे लुटा के शादी तक रुप जाईए उसके बाद में मुझे जाना ही होगा आज फिर शक्यात ने जर्म डे लिया है जब तक मैं नहीं जाऊंगा कोशियों के कदम उस घर में नहीं पड़ेंगे लक्ष्मी तुम तुम समझ लेना के बरसा पहले ही में मर गया था और तुम सच मुझ विद्बा ऐसे कभे मत कहिए गा मेरा सिटो यह भगबार के पास अमानत है उसकी किसुखा कर कह रहें मैं आपको जाने नहीं कॉइदउकी मैं आपको जाने नहीं कॉइदे जयाज जयाजाजाज एंग। जयाज। लिश्टा छुडु गुजे जिन्दह नहीं रहना चाहाँ लगी तुमने सच गहा था लगबतकार मा की बेटी हो और एसी मा की बेटी को जिन्दा रहने का कोई हग नहीं है मुझे मर जाने दो तुम क्यों मरोगी मरेंगे वो जिन्होंने अयाईशी की हत्यार से अपने जमीर को कतल कर दिया जिन्होंने अपनी आत्मा अपनी हया को मार डाला तुम्हारे मर जाने से उनका जमीर तुमारा जिंदा नहीं हो जाएगा हम जिएंगे लिटा हम जिएंगे उनसे बेतालूख होकर उनसे कोई भी समन रखे बगएर हमारे पास हमारे पास हमारे प्यार की दौलत है हमें तुम्हारे मा की दौलत के जरूरत नहीं है अच्छी बात है तुम मेरा घर पे इंतिजार करना उस घर में आखरी बार होकर आती है लालिता लालिता फिकर मत करो मैं इनकी दौलत में से किसी चीज का हाथ नहीं लगाऊंगी उस पाप के घर में पवितर चीज रखी है सिर्फ वो लेकर आऊंगी जहां भगवान आपके बहुत का रिप है एक बार उसे पूछकर तो देखिए कि क्या चब तू अपने फक्तों की परिक्षा लेता है तो उनके दामन में दुख डालकर बबारे सक्टना बूल जाता है आपको दिये हुए वतन का पालन करने के लिए मैं हर जखम को उसको राकर सेती रही सुवागन होते हुए कुछ रबनी रही लेकिन काम तक यह अभगत कहां तक सेती रहेगी पर इतना शिक्मती थी है कि वतन का आखरी पालन कर सको नहीं तरको दिलहट बना कर इस घर से बिज़ा कर सको मैं कर सेती है मैं क्यान में था यह सबस्तर कहा ने जा रही हूँ जहां मैं जाओंगी जारी की तस्वीर भी बही जाएगी मक्श्मी तेवी जी हां तुन्यक का असुल है कि अगर बेटे को उम्राह हो जाए तो मा उसे मारती है सदा देटी है जब घर से निकालते थी है लेकिन अगर मा को उम्राही के राभ़ते तर चलि जाए तो बेटे की लिए एक य्यू पार आ जाता है वो खुद घर छोड़कर चली जाए नहीं नमिता, नहीं इस घर से ऐसे मत जाओ मैंने एक ही तो बना एक ही सपने पर मैंने ये पाहाद जेसे जिल्दी कारती है कि तुम हरी बाग में सिंदूर लग जाओ कि तो तुम सुहा कर जोड़ा पहलो साथ पहले पूरे करो और इस घर से बिदा हो जाओ बस बस तुम सिंदूर इस अभागन मां के जोली में डाल दो जो सिंदूर तो मेरी मांग में लगाना चाहती हो वो खुद की सूनी मांग में क्यों नहीं लगा लेती तुहा का चोड़ा मुझे पहलाने के बजाए खुद क्यों नहीं पहल लेती जिने साथ सेरे कराने के बजाए प्रोफेसर साथ के साथ खुद साथ सेरे क्यों नहीं लगा लेती अब उनकी ही साथ खुलम खुल अडा करेना शूरू करो नलीता तुम्हारे लिए मर चुकी है इस वकील ने जिन्दगी बहुत सारी कहानिया सुनी है अगर ऐसी दर्दना कहानी पहले बर सुनी है आप फिकर मत कीजिए मैं रवी को समझाऊंगा तौम मैंने तुम्हें शहर छोड़कर जाने के लिए कहा था ना रवी यह तुम्हारे उस्ताद है उस्ताद ऐसे बात की जाती है यह उस्ताद नहीं नहाई ते किराव आदमी है नीच है जलील है ऐसे आदमी का हमारे घर में बटना हमारे घर का अपमान है तेना सच्चाई जाने किसी पे इलजाम नगाना, किसी का खुन करने से बड़ा जुर्म होता है सच्चाई मैं जानता हूँ तुम कुछ नहीं जानते हो, सच्चाई मैं तुम्हें बता हूँगा इतनी, इतनी, इतनी या, मेरे निल्का आगे मैं जो पता था, कि मेरे बेदी मेरे बगर नहीं रहे सकती निल्का मोगा अब तुम यहाँ क्या लेने आया हो? लेने नहीं, पर टोरने आया हो बात दर असल यह है कि आज से फंदरा साल पहले इस घर के साथ मैं एक हसाब अधूरा चुड़ गया था आज उदुसाब को मैं पूरा करने के लिए आया हूँ अब तुम जाता हो, यह पुलिस को बलाओ लेकिन बुलाने से पहले मेरी एक छोटी सी बात सुनोगी तो तुम्हारी यह दुनिया घुम जाएगी तुम्हारी चहेती मासूम अमीर बेटी इस कड़के के कबजे में है तुम जुट बले हो ना, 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 मैं बाइमान आदमी जरूर हूँ लेकिन बाइमानी की बात में जूट नहीं बोलता और मेरी सचाई का सबूत है मेरे स्वर्गी भाई साथ की जिसे आपकी बेटी अपने साथ ले गई थी इसमें घवराने की कोई बात नहीं है मैडम आपकी बच्ची मेरी बच्ची है मैं को फुदूल में उसे जानते थोड़ा मार दूगा मुझे चिर्व आप उसके खिलोने दे दीजे मेरा मतलब है आज सूरे दूगने पे पहले अपने जेवर, अपनी बेटी के जेवर और जितना तुम्हार पस कैश है न वो सब लेकर काले खंडर पहुंच जाना मगर एक बात का ध्यान रे मैडम मैं बहुत सूर आदमी हो अपने बाप का खून मैंने किया अपने भाई को तुम्हारी आँखों के सामने मैंने जान से मार दिया अगर तुमने मेरे साथ कोई चाल चलने के कोशिश की तो मैं तुम्हारी बेटी के जिसम को काट काट कर इससे चुकड़े करदू हुआ कि उसकी लाश को कफल में लपेड कर चिता पर लेटाना मुश्किल हो जाएगा प्राब्लम? लो प्राब्लम! मेरे भक्तो एक जमाना था इस मंदिर के भगवान को फूलों को चड़ावा चड़ाया जाता था आज जमाना ये है कि शैतान को धन का चड़ावा चड़ाया जाएगा मेरी लटरी! आईए लक्षमी जी आईए! आईए! वा लक्षमी जी वा! आप तो साक्षाद लक्षमी है! हाद में धन की लक्षमी है और मन में पेटी की महबत की लक्षमी है एक काम दीजिए, ये बैग की लक्षमी मेरे हवाले कर दीजिए नहीं, पहले ललिता को मेरे हवाले करो करेंगे लक्षमी, जरूर करेंगे लेकिन पहले धंदे का असूल तो पूरा कर ले इस हाथ से बैग लेंगे उस हाथ से आपकी ललिता देंगे ला बैग ला अरे घबराइए मात लाइए प्राब्लम नो प्राब्लम बैग दो इसको लगिटा निशान ज़रा देख मेरा चड़ावा पूरा है कि नहीं तेरा चड़ावा ठीक है लक्षमी, तुमने इस लक्षमी के लिए मुझे 20 साल तक तड़ पाया है पहले अपनी तड़प का ब्यास ब्रह दो कुरा करनों क्या मतलबीव ये कि जिस तरह झाल乾़ प्रका ब्यास दौलत की शकल में वसूल किया जाता है उसी तरह तरप का ब्याज तरप की शकर में वसूल किया जाएगा और आज से हम अपना ब्याज वसूल करते हैं पगड़े इसे लिजान असल तो मैंने वसूल कर लिया है ब्याज तो वसूल कर ले कि विजन पजे भी तो दुझा शुचान अजाएगा जाएगा नो प्राब्लम कातार भूल गया तुने पी तो अपने भाई के साथ काद्री की थी मैंने की तो क्या हुआ अर तुन नक तुन लोगो कमाल चाहिए ना मैं दूगा आपके मेले कि मुट! आपके मेर देखो लोगे! रावी! सबसद्धाई, आरे बेजिको बचालू! यहाए की मुर्थी है अपने चरनों में अन्याए नही नहीं होने देगी झाल झाल कर दो दो और झाल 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 सलिए! करिए प्रुमाई चीजे अ कि अ करिए प्रुमीट प्रुमाटन। और अंग्याटन। प्रॉब्लम तेरा नाम है मेरा आज का युक का रावनु में प्रॉब्लम युक का युक कि अ वावनु आज का युक कि अएवनु प्रॉब्लम प्रॉब्लम यहां जो आप आपनादे दूपर आप जाए यह जाए यह आप आप लोगात प्रें एंप आप अजरी यह आमरे साथ चाहुष जाकर माफि मांगों प्वी माह से उन्हों पार चली गई तो संसार से सच ऑर पभी दर ता हमेशा हमेशा के यह बहुत जाएगी जा कि माफि और इंसे सै नहीं से इस किस्ट इब जो तुम्हारी महानव होते हुए तुम्हारी माह eerste माहान है यह क्या है बिल्कुल सही कह रहा है जिस शक की आग ने तुम्हारे होश को जला दिया है उस आग को बुझाने के लिए मैं सच्चाई को पानी की तरह इस्तेमाल करूँगा मैं वकील हूँ आज तक बहुत सारी अदालतों में मैंने मुकदमे लड़े हैं मगर आज मैं संसार के सबसे बड़े जच की अदालत में तुम्हारे शक का मुकदमे लड़ूगा मैं इस मान जच के पवितर चर्णों की सौगन खाकर कहता हूं कि सच कहूंगा और सच में जूट का एक शब्द शामिन नहीं करूंगा इस देवी ने जिंदगी में दो बार शक की आग में सच्चाई की अगनी परिख्षा दी है पहली बार तो जब इनकी अपती प्रोफेसर चौदरी ने इनकी पवितरता पर शक किया और इनको घर से निकाल दिया यह जिंदगी से मायूस थी ऐसी आलत में तुम्हारे मरते पिता ने तुम्हें इनकी गोर्ब में डाल दिया और इन से वचन लिया कि एक मा की तरह तुम्हारी परवरिश करेंगी इन्होंने वचन दे तो दिया मगर उस वचन को निभाने के लिए इन्होंने वोख कुर्बानिया दी है जगर आकाज से को देवी भू उतर कर आ जाती तो उसके बेक अदम डगमागा गए होती तुम्हारे पेता मर चुके थे मगर इनके पती जिन्दा थे यह सुअधन भी मगर तुम्हारे मासूम दिल कुछ चोट न लगे करि तुम्हें यह पसा ना चले कि यह तुम्हारी जागी माँ नहीं है इस देवी ने अपने मांग कर सिंदूर रटा दिया जब तुम्हारे मांग में सिंदूर की बारी आए तो इनका सिंदूर तुम्हारे सिंदूर के रास्ते में रुकावट पैदा नो करे तुम्हारी माना होते हुए भी तुम्हारी मा बन गई मगर अपसूजी है कि तुम उनकी बेटी न बन सकी मुझे माफ कर दो मैं इसकाबल तु नहीं हूँ मुझे माफ कर दो मुझे माफ कर दो यह क्या कह रही है बेटी तेरी शक्की आँख में मैंने अपने सच्चाई के अगने परिक्षा दे एक दिन तुम्हेरी हादर अपनी मांग के सदूर हटाया था आज मैं तुम्हारी मांग तुम्हारी ही पती के घुटके संदूरी रंग से तवरूगे प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम मुबारा को इंस्पिकर साथ मर गया गिरुफार कर लेगे प्रवान आज कल कि अवलाद को अकल दे के वो अपने माबाब को इज़त दें उनको प्यार दें कि मुझे कर भी कभी पैसा दे दिया करें को पैसा नहीं देता है कब तो कुधार में काम से लेगा है लुशना आजने कि क्या पाज अजय निजाए बजन तो बहां एक परस के मोदम चार मोदम चार मोदम चार माँ कर दो कर दिया डाष्त कर दो कर दो की से बादा pow